नमस्कार दोस्तों, मैं वीरेंद्र सिंह राजपूत MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम लोग PCM group के CUET के Previous Year paper को सॉल्व करने वाले हैं। ये पेपर जो हम लोगों ने अभी सॉल्व करने के लिए लिया है, ये पेपर 22 मई 2023 का पेपर है और थर्ड शिफ्ट में आया था। तो आइए हम लोग बिना किसी देरी के इस पेपर को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, a plane electromagnetic wave of frequency 50 megahertz. एक 50 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, travels in free space along X direction. और यही वो चीज है जिसके लिए मुझे 50 मेगाहर्ट्ज दिया हुआ है। हमें जरूरत थी कि वेव किस डायरेक्शन में जा रही है, तो सर वो एक्स डायरेक्शन में जा रही है। ठीक है। At a particular point in space and time, E is equal to 9.3 J volt per meter. देखिए ध्यान से, ये J दे के रखा हुआ है, J मतलब ये हमको डायरेक्शन दे रखी है Y axis. आप सभी लोग जानते होंगे तीन एक्सेस पे ही हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को रिप्रेजेंट करते हैं। ये एक्स एक्सिस है जिसका यूनिट वेक्टर आई कैप है, वाई एक्सिस है जिसका यूनिट वेक्टर जे कैप है, और जेड एक्सिस है जिसका यूनिट वेक्टर, जिसका एकक सदिश या इकाई सदिश के वेक्टर है, के सदिश है। ठीक है, तो यहां पर हमको सबसे पहली चीज तो ये देके रखी है सर कि जो हमारी वेव है वो इस डायरेक्शन में जा रही है, एक्स डायरेक्शन में। कहां से पता सर? यहां से पता कि एक प्लेन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, एक विद्युत चुंबकीय तरंग है जो एक्स दिशा में जा रही है। At a particular point in space and time, space और टाइम के किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे इतना इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास है और इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन जे कैप दे रखा है, मतलब सर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, इलेक्ट्रिक फील्ड सर इधर है, ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो एक बात क्लियर हो गई, क्योंकि सर जिधर वेव जाती है तो वेव का जो प्रोपेगेशन होता है, एक तरंग का जो संचरण होता है, वो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर होता है।
दोनों के ही लंबवत होता है। ठीक है, तो अगर सर वेव यानी तरंग एक्स दिशा में जा रही है, एक्स एक्सिस में जा रही है, विद्युत क्षेत्र वाई एक्सिस में है, इलेक्ट्रिक फील्ड वाई एक्सिस में है, तो ऑब्वियसली जो मैग्नेटिक फील्ड है, चुंबकीय क्षेत्र होगा, वो जेड एक्सिस में होगा, यानी के सदिश के साथ आएगा। इतना सॉल्व करते ही हमें एक चीज तो पक्की हो गई सर कि जो भी हमारा चुंबकीय क्षेत्र आएगा, क्योंकि एग्जाम में पूछा ही है क्वेश्चन में what is B at this point, magnetic field क्या है इस पॉइंट पे, इस बिंदु पर बी का मान क्या होगा, तो बी होगा तो सर जेड एक्सिस में यानी के सदिश के साथ, तो ये आई वाला गलत हो गया सर, जे वाला भी गलत हो गया, ये जो दोनों है हमारे पास बी वाला और डी वाला दोनों गलत है। तो अब ए और सी बचे, दोनों में के है, तो अब इसको हमने सर कैंसिल कर दिए, दो ऑप्शन हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं। इसको कैसे कंफर्म किया जाए, तो इसको कंफर्म करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको कंफर्म करने के लिए हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे कि सर हमारे पास ई की वैल्यू है और बी की वैल्यू चाहिए हमको। तो बड़ा ही सिंपल है सर, हम जानते हैं E naught is equal to B naught into C. ये फॉर्मूला है, बेसिक सा फॉर्मूला है बेटा। जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर को पढ़ता है उसमें सबसे पहला फॉर्मूला यही वो याद करता है। ठीक है, तो हम लोग करते हैं, देखो ध्यान से, ई की वैल्यू 9.3 हमको दे के रखी हुई है, तो ई की वैल्यू हमारे पास है, तो ई की वैल्यू पुट कर देते हैं बेटा 9.3। बी नॉट की वैल्यू मुझे चाहिए और सी की वैल्यू हम सब जानते हैं 3 into ten raise to power eight. ये जो सी है प्रकाश का वेग, इसका मान सबको पता है तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, सभी एमकेएस पद्धति में है। यहां पे ये तीन इंटू दस की घात आठ को मैं यहां बटे में पहुंचा देता हूं, तो क्या बचेगा मेरे पास 9.3 upon three into ten raise to power eight B naught. देखिए जो कैंसिल हो रहा है बेटा उसको कैंसिल कर देते हैं, ये तीन से एक बार चला जाएगा, ये तीन से तीन दशमलव एक बार जाएगा, और दस की घात आठ को हम ऊपर ले जाएंगे। क्या बचेगा सर, इधर तो बी ही बचेगा, इधर बचा है तीन दशमलव एक और दस की घात आठ, ten raise to power eight ऊपर जाएगा, बनेगा दस की घात माइनस आठ। इतने टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र हमको देखने को मिलेगा। अब देखिए कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है हमारा, तो सर पहला ही ऑप्शन मैच हो रहा है क्योंकि पावर है माइनस एट, सी ऑप्शन में पावर जो है प्लस में दे रखी है, तो ये बहुत माइनर सी एक डिफरेंस है माइनर सा इनके बीच में, बच्चा जल्दबाजी में इसको भी गलत लगा सकता है। तो option number A is the correct one. आप अच्छे से इसको देख लें, बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन हम देखें, a ray of light passes through a equilateral glass prism. एक ग्लास प्रिज्म है सर, प्रकाश के किरण कांच के एक समबाहु प्रिज्म से, समबाहु हम समझते ही हैं, जिसकी भुजाएं समान हो उसको हम समबाहु बोलते हैं। साथ ही साथ जिसकी सारे जो कोण है, तीनों कोण है, वो भी साठ साठ डिग्री के हों, ये भी साठ डिग्री हो, ये भी साठ डिग्री हो, ये भी साठ डिग्री हो, तभी तो वो समबाहु या समभुज होगा, इक्विलेटरल प्रिज्म होगा। इक्विलेटरल मतलब equal sides and equal angles, जिसकी भुजाएं भी बराबर हो और कोण भी बराबर हो, उसको हम समबाहु या समभुज प्रिज्म कहते हैं। तो आगे हम देखते हैं sir, light ray passes through a equilateral glass prism in such a manner that angle of incidence is equal to angle of emergence and each of them, each of these angles is equal to three by fourth of angle of prism, है ना। यहाँ पे हिंदी में भी आप पढ़ सकते हैं, सेम वही चीज दी है कि आपतन कोण निर्गमन कोण के बराबर होता है और दोनों ही कोण प्रिज्म कोण के तीन बटे चौथाई हो जाते हैं, तीन चौथाई हो जाते हैं। मतलब सर जो आपतन कोण है आई, जो निर्गमन कोण है ई, दोनों का मान तीन चौथाई है किससे, प्रिज्म के कोण से। आपसे पूछा है विचलन कोण कितना होगा, तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इवन अगर मेरी क्लासेस के नोट्स अगर आप देखें तो उसमें ये स्टार्टिंग में ही प्रिज्म में शुरुआत के ही एक दो क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन आपको मिल जाता है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो वही फॉर्मूला हम लोगों को लगाना भी है, अपने सेम टू सेम वही क्वेश्चन उठ के आ जाते हैं एग्जाम में जो हम लोग पढ़ते हैं। देखिए ध्यान से, हमारे पास क्या है, तो एक फॉर्मूला है sir, A plus delta is equal to I plus E. ये वही फॉर्मूला है, इसमें ही हमारे पास आई की वैल्यू, ई की वैल्यू है, हम यहाँ पे पुट कर देंगे, दोनों की value three by four A है। तो देखिए यहाँ पे A plus delta is equal to I plus E, बहुत बेसिक फॉर्मूला, और कई बार बच्चे इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, इतना सिंपल फॉर्मूला होता है कि इस पे क्वेश्चन ही वो ट्राई नहीं करते।
ए की वैल्यू हमको पता है, पहले हम ए को चाहें तो क्योंकि ए की वैल्यू हमको पता है 60 है तो 60 ही रख देते हैं, और डेल्टा की वैल्यू हमको निकालनी है। आई और ई, ध्यान से देखें, आई और ई दोनों को अगर हम यहां सॉल्व करें तो इजीली समझ में आता है सर थ्री बाय फोर और ए की वैल्यू हमको कितनी दे रखी है 60, तो ये कितना हो जाएगा सर, इसको हम अगर कैंसिल आउट करें कितनी बार कटने वाला है सर ये, तो ये एक बार तो 30, ये एक बार में 2, फिर ये कट जाएगा 15, 15 इंटू थ्री मतलब सर 45 डिग्री। तो आई और ई दोनों की वैल्यू 45 डिग्री है, यहां डायरेक्ट रखता हूं मैं, आई की वैल्यू 45 डिग्री प्लस ई की वैल्यू 45 डिग्री। डायरेक्टली वैल्यूज को अगर मैं पुटअप कर देता हूं तो ये आ जाएगा sir 60 degree plus delta is equal to 90 degree, और 60 डिग्री अगर इधर आ गया तो डेल्टा किसके बराबर हो जाएगा sir, 90 degree minus 60 degree is equal to 30 degree and it will be our answer. तो option number D is the correct option. Simple question था, अगेन रे ऑप्टिक्स का बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखें, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी का एक क्वेश्चन है। यहां अगर आप ध्यान से देखें तो इन्होंने डायग्राम देख के भी हम बता सकते हैं सर कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी यानी अनुगमन वेग और एक्स यानी दूरी, पोजीशन है ये जिसको हम दूरी या विस्थापन मान सकते हैं। इन दोनों के बीच में एक ग्राफ देके रखा हुआ है। क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं सर हम। Figure shows drift velocity of conduction electron in copper wire. हमारे पास एक कॉपर वायर है, उसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी और versus position for the three sections, मतलब वायर के तीन अलग अलग सेक्शन देके रखे हुए हैं और तीनों पे वेलोसिटी अलग अलग है। इसका मतलब ये समझ में आता है कि ये यूनिफॉर्म नहीं है जो वायर है। मतलब इसको अगर मैं प्लॉट करना चाहूं तो इस तरह का कोई ग्राफ है, देखो यहां पे ये एक्स है पोजीशन और ये अनुगमन वेग है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, और जो कॉपर का वायर है बेटा वो यूनिफॉर्म नहीं है, है ना, मतलब वो उसकी त्रिज्या हर जगह बराबर नहीं है, नॉन यूनिफॉर्म है, अलग-अलग पोजीशन पे दिया हुआ है। और इस तरह का स्ट्रक्चर अगर आप देखें, आप एक नली से भी इसको अज्यूम कर सकते हैं। इलेवेंथ क्लास में आपने एक टॉपिक भी पढ़ा होगा, हालांकि इलेवेंथ क्लास का नाम लेना पाप है आपके सामने, क्योंकि सर इलेवेंथ क्लास का तो सारा डेटा हमारे दिमाग से जा चुका है। लेकिन अगर कुछ लोगों को याद हो बर्नौलीज थ्योरम, और वो भी नहीं याद हो तो एक डेली प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं इसका।
कि जिस जगह है ना, इसको हम सातत्य समीकरण बोलते हैं, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, जिसको बोला जाता है ए वी बराबर कांस्टेंट। ए यहां पर क्षेत्रफल है बेटा और वी वेग है। जहां क्षेत्रफल ज्यादा होता है वहां वेग कम होता है, और जहां क्षेत्रफल कम होता है वहां वेग ज्यादा होता है। तो ऐसे ही हम करते हैं, नली से जब पानी बाहर निकल रहा होता है और हम नली के मुंह के ऊपर जो ओपनिंग है उसकी, उसके ऊपर अंगूठा रख देते हैं तो वो क्षेत्रफल कम हो जाता है, जिससे पानी निकल रहा है। पानी पहले ज्यादा क्षेत्रफल से, पूरे क्षेत्रफल से निकल रहा था, आपने उस पर अंगूठा रख दिया तो सर्व क्षेत्रफल कम हो गया, और क्षेत्रफल कम हो गया तो वेग बढ़ गया। ये आपने प्रैक्टिकली देखा भी है। सेम यहीं पर भी है, अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अलग-अलग है तो ही यहां पर इलेक्ट्रॉन का वेग अलग-अलग हो सकता है, यानी अनुगमन वेग अलग-अलग हो सकता है, जो कि क्वेश्चन में देके रखा हुआ है। जैसे इस ग्राफ को देखो तो सबसे पहले इन्होंने बताया है कि वेग इतना था, लेकिन बाद में वेग देखो कम हो गया। पोजीशन बढ़ रही है आगे की तरफ, लेकिन वेग देखो कम हो गया है, और फिर वेग और कम हो गया है, वेग कम होता जा रहा है। पहले केस में वेग ज्यादा था, तो देखो हम लोग यहां पर देख भी रहे हैं, अगर इसको मैं फर्स्ट पॉइंट मान लूं तो यहां देखो फर्स्ट पॉइंट अगर मान लो इसको, तो यहां देखो क्षेत्रफल कम है, तो ऑब्वियसली यहां का जो वेग होगा पहले पॉइंट का, वो वेग थोड़ा ज्यादा होगा। अगर दूसरा क्रॉस सेक्शन में इसको मान लूं, ये दूसरा पॉइंट मान लूं, तो यहां का क्षेत्रफल थोड़ा ज्यादा है, तो यहां का वेग थोड़ा सा कम होगा, v1 से थोड़ा कम होगा। और तीसरा क्रॉस सेक्शन में यहां मान लूं, तीसरा जो क्षेत्रफल है मैं यहां पे मान लेता हूं, तो ये सबसे बड़ा क्षेत्रफल है, तो इसका वेग सबसे कम होगा। मतलब सर जहां वेग सबसे ज्यादा था वहां क्षेत्रफल सबसे कम है, या ऐसा बोल दो यहां पर त्रिज्या सबसे कम है। यही चीज उसने पूछी भी है। क्या पूछा है, तो सबसे पहले यह पूछा है सर रेडियस ऑफ थर्ड सबसे बड़ी है, सेकंड की रेडियस कम है और फर्स्ट की रेडियस सबसे कम है। और क्या हमने भी ऐसे ही बनाया सर, फर्स्ट वाले की रेडियस सबसे कम है, बिल्कुल सही है। तो पहली चीज तो ये कि ए वाला ऑप्शन तो सही है, ए वाला ऑप्शन तो सही है। दूसरा पॉइंट है सर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है थर्ड की, तीसरे वाले का जो विद्युत क्षेत्र है वो ज्यादा है। तो ध्यान से सुनना, यहां हम लोगों ने एक टर्म पढ़ा होगा, आपने जरूर पढ़ा होगा, मोबिलिटी। तो गतिशीलता जिसको हम बोलते हैं, म्यू से दर्शाते हैं। फॉर्मूला होता है वीडी अपॉन ई।
सबको याद होगा, क्यू टाउ अपॉन एम इसका फॉर्मूला है, इसका मात्रक भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है बेटा। तो इसमें देखो ध्यान से, ये एक नियतांक होता है ना, ये कांस्टेंट आती है वैल्यू, नियत वैल्यू आती है, कांस्टेंट वैल्यू ये आती है। और ये कांस्टेंट होने के लिए जरूरी है कि अगर वेग बढ़ रहा हो तो तीव्रता भी बढ़े, क्योंकि अगर वेग अकेला बढ़ गया तो म्यू की वैल्यू तो बढ़ जाएगी, नियत कैसे रहेगी। तो अगर एक वेग अगर दो गुना हो गया है तो तीव्रता को भी दो गुना होना पड़ेगा, तभी जाके म्यू नियत रह पाएगा, फिक्स रह पाएगा। मतलब जैसा परिवर्तन वेग में होगा वैसा ही परिवर्तन तीव्रता में भी होगा। समझ में आ रही है बात? तो अगर मैं बोल रहा हूं आपसे कि तीसरे की, तीसरे की, तीसरे में जो विद्युत क्षेत्र है वो सबसे ज्यादा है, और तीसरे हम लोगों ने क्या बोला, देखो अगर हम लोग बात करें तीसरे का विद्युत क्षेत्र सबसे ज्यादा है, लेकिन वेग तो पहले का सबसे ज्यादा है। अगर पहले का वेग सबसे ज्यादा है, अनुगमन वेग, तो विद्युत क्षेत्र भी पहले का ही सबसे ज्यादा होना चाहिए। ठीक है, तो पहले का विद्युत क्षेत्र सबसे ज्यादा होना चाहिए, जो कि यह गलत दिया है, पहले का विद्युत क्षेत्र सबसे कम दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी तो गलत है। Radius of wire is same in all section, तीनों भागों में त्रिज्या बराबर है, तो यह भी गलत है sir. Conductivity is same in all sections, सभी भागों की चालकताएं बराबर है, तो सर सभी भाग कॉपर से मिलके बने हैं तो चालकता भी उनकी बराबर ही है, <clears throat> मतलब डी वाला ऑप्शन भी सही है। तो ए और D, A and D are correct. Option number C जो है बेटा ये करेक्ट ऑप्शन हमारा है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a uniform charge conducting sphere, एक हमारे पास एक समान आवेशित चालक गोला है। एक समान आवेशित मतलब उस पे चार्ज सभी दूर एक जैसा बटा हुआ है, आवेश बराबर दूरी पर बटा हुआ है। ठीक है बेटा, यहां तक समझ में आ गई बात सर। और इसकी जो त्रिज्या है, स्फीयर ऑफ रेडियस 1.3 मीटर, तो 1.3 मीटर की हमारे पास त्रिज्या भी दे रखी है, आर का मान दे रखा है। Has a surface charge density, इसका आपको पृष्ठीय आवेश घनत्व जिसको हम सिग्मा बोलते हैं वो देके रखा हुआ है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, जिसका मान दे रखा है सर सत्तर माइक्रो, माइक्रो मतलब दस की घात माइनस छह होता है, कूलाम पर मीटर स्क्वायर। इसको ठीक से लिखे तो एक प्लस के जीरो से एक माइनस का जीरो काट देंगे तो हमारे पास माइनस फाइव यहां पे बच जाएगा। मतलब सिग्मा की वैल्यू क्या होगी बेटा, सेवन इंटू टेन की power minus five coulomb per metre square. चलो आगे देखें, what is the total electric flux leaving the surface of the sphere. ठीक है, गोले की सतह से निकलने वाला कुल विद्युत फ्लक्स कितना होगा ये हमको बताना है। तो देखो बहुत सिंपल है, सिग्मा की वैल्यू मेरे को पता होनी चाहिए। और सर क्योंकि हमको मीटर स्क्वायर ये पृष्ठीय आवेश घनत्व क्षेत्रफल भी लगेगा सर, तो क्षेत्रफल तो सर क्योंकि गोला है फोर पाई आर स्क्वायर से अपन लोग निकाल देंगे। चलिए सॉल्व करते हैं, फ्लक्स निकालना है। फ्लक्स के लिए हमारे पास फॉर्मूला भी है बेटा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, है ना। क्यू अपॉन एप्सिलॉन not क्या होता है बेटा, क्यू आवेश क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं सर सिग्मा बराबर होता है Q upon A, Q upon A. तो क्यू निकालने के लिए लिखा जा सकता है सिग्मा इंटू ए। तो क्यू को मैं यहां से लिख देता हूं sigma into A upon epsilon zero. सारे मान रख रहा हूं बेटा, ध्यान से देखना। सिग्मा का मान है मेरे पास सात इंटू दस की घात माइनस पांच, सात इंटू दस की घात माइनस पांच। ए का मान है फोर पाई मतलब बाईस बटे सात, four pi R square. R मेरे पास एक दशमलव तीन इंटू एक दशमलव तीन है। चलिए आगे देखिए, एप्सिलॉन जीरो भी है सर बटे में एक, आठ दशमलव आठ पांच इंटू दस की घात माइनस बारह, लगभग लगभग में मैंने इसको ले लिया है, सॉल्व कर रहा हूं। एट पॉइंट एट फाइव होता है, जो कैंसिल आउट होता है उसको कैंसिल आउट भी कर देते हैं बेटा। यहां से अपन एक दशमलव हटाएंगे बटे में जीरो, दशमलव हटाएंगे बटे में जीरो, ठीक है। दस की घात माइनस पांच से दस की घात माइनस पांच काट देंगे तो माइनस सात बचेगा। क्या क्या बचा है उसको हम देख लेते हैं, है ना। एक दशमलव यहां से हटाएंगे तो एक जीरो यहां लगा देंगे। चलो बनाते हैं, बचा हुआ पोर्शन लिख देते हैं पहले, फिर काटेंगे। यहां तो ये हो गया सर सत्तर, चार इंटू बाईस को मैं लिख देता हूं अट्ठासी, एटी एट। यहां लिख दिया सर थर्टीन इंटू थर्टीन, बटे में क्या लिखा है सर एट्टी एट, और दस की घात माइनस सात इंटू सात। अच्छा दस की घात माइनस सात था, एक जीरो से ये एक जीरो भी काट देता हूं बेटा मैं, तो दस की घात माइनस सात था और एक जीरो ये भी रहा, दस की घात एक, तो ये दस की घात माइनस छह हो जाएगा। अगली स्टेप में समझ में आ ही रहा होगा, 88 से 88 as it is cancel out. अच्छा ये जीरो भी हम लोग काट चुके हैं, ये वाला जो है ये सेवन है क्योंकि उसका जीरो हम लोग काट चुके हैं, यहाँ पे काट दिया था तो सेवन था, seven into eighty eight, thirteen into thirteen, ये जीरो तो हम कैंसिल आउट कर चुके हैं, एक जीरो बचा है, सेवन बचा है, एटी एट से एटी एट कैंसिल हो गया है। ये हो जाएगा मेरे पास कितना, ये सेवन से सेवन भी कट जाएगा सर, ये सेवन से ये सेवन भी कट जाएगा, तो मेरे पास क्या क्या बच गया सर, देखो ध्यान से, थर्टीन इंटू थर्टीन यानी वन सिक्सटी नाइन अपॉन में ten raise to power minus six, ये हमारे पास बच गया है। ऊपर आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा sir, 169 multiplied by ten raise to power six. आप अगर डेसिमल को दो डिजिट पीछे लेके आओगे तो पावर दो डिजिट आगे बढ़ जाएगी और हमको आंसर कुछ इस तरह का मिलेगा, 1.69 into ten raise to power eight, इतना फ्लक्स हमको मिलने वाला है। तो अपन देखते हैं ऐसा कोई ऑप्शन है, 1.69 अप्रोक्सीमेटली 1.7 है, तो 1.7 वाला ये तो है नहीं, ये भी है नहीं, ये दोनों हो सकता है। 10 की घात 8 है कि माइनस आठ है, तो 10 की घात 8 हमारा आंसर आया है टेन रेस टू पावर एट, तो option number C is the correct option. तो बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन था बेटा, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव ऑन करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, बहुत कठिन कैलकुलेशन इसकी नहीं है। देखिए अगला क्वेश्चन है, electrostatics deals with the study of forces, fields and potential arising from static charge. रुके हुए चार्ज की वजह से, स्टैटिक चार्ज की वजह से फोर्स कितना लग रहा है, फील्ड कितनी लग रही है, पोटेंशियल कितना बन रहा है, इसकी बात करता है इलेक्ट्रोस्टैटिक यानी स्थिर विद्युत। रुके हुए आवेश की वजह से कितना बल लग रहा है, कितनी तीव्रता लग रही है और कितना विभव उत्पन्न हो रहा है, इसकी बात करता है। Which of the following statement are correct, इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जो सही है। तो सबसे पहला तो है electrostatic force is a conservative force, एक कंजर्वेटिव फोर्स है यानी एक संरक्षी बल है। तो याद रखना electrostatic force centre to centre लगता है, एक आवेश के, एक आवेशित वस्तु के केंद्र से दूसरी आवेशित वस्तु के केंद्र तक। और जो सेंट्रल फोर्सेस होते हैं, जो केंद्रों के बीच लगने वाले फोर्सेस होते हैं, वो सारे फोर्स संरक्षी फोर्सेस, कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, यानी दुनिया के सारे केंद्रीय बल संरक्षी बल होते हैं। और क्योंकि हम यहाँ पे भी वही करते हैं, दो द्रव्यमान लेते हैं, उनके ऊपर आवेश ले लेते हैं Q1 Q2 और उनके बीच में लगने वाला बल लगाते हैं, तो हमेशा केंद्र से केंद्र की ओर लगाते हैं। तो ये तो ऑप्शन सही है कि ये कंजर्वेटिव फोर्स है, संरक्षी बल है। दूसरा, चार्ज is quantized, जो चार्ज है वो क्वांटाइज्ड होता है because only integral number of electrons can be transferred from one body to another body. तो ये तो हम लोगों ने क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज पढ़ा ही होगा। ये बिल्कुल सही है कि आवेश जो होता है वो क्वांटीकृत होता है क्योंकि वो पूर्णांक के रूप में ही लिया जा सकता है या दिया जा सकता है। तीसरी बात करें, in a uniform electric field, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक समान विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रिक डायपोल यानी जो विद्युत द्विध्रुव है वो एक टॉर्क महसूस करता है और एक force, experiences a torque and a net force, की फोर्स भी महसूस करता है टॉर्क भी। लेकिन आप जानते हैं कि जब भी हम इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी भी डायपोल को रखते हैं तो उस पर जितना फोर्स QE आगे की तरफ लगता है उतना ही पीछे की तरफ लगता है और नेट फोर्स तो जीरो हो जाता है। एक फोर्स आगे QE, एक फोर्स पीछे QE, दोनों बराबर है, अपोजिट है, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो सर इस पे टॉर्क तो लगता है, ये घूमता तो है, रोटेशन तो होता है, लेकिन इस पे नेट फोर्स नहीं लगता, इसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो दे रखा है हमको, ये जो फोर्थ नंबर का, थर्ड नंबर का सी हमको जो सेंटेंस दे के रखा हुआ है, ये गलत है। फोर्थ नंबर वाले पॉइंट की बात करें, डी पॉइंट की, the electric field lines start from positive charge and ends at negative charge. If there is a single charge there may start और एंड एट इन्फिनिटी। तो ये बिल्कुल सही है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है, विद्युत बल रेखाएं हैं, ये हमेशा पॉजिटिव चार्ज से शुरू होकर नेगेटिव चार्ज पर खत्म हो जाती है। मतलब ये हमेशा धनावेश से शुरू होकर ऋणावेश पे समाप्त हो जाती है। और अगर एक ही आवेश है तो हो सकता है अनंत से आ रही हो या अनंत तक जा रही हो। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही पॉइंट है डी वाला। ई वाला पॉइंट देखें, if the uniform surface charge density at a infinite plane sheet is positive, the electric field is directed away the plate. अगर एक प्लेट है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो उससे फील्ड लाइन बाहर की तरफ जाती है। तो ये भी बिल्कुल सही है, हम लोग गॉस के एप्लीकेशन में इस टॉपिक को पढ़ते भी हैं। तो सर अगर पॉजिटिवली चार्ज शीट है ये प्लेन शीट, तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा प्लेट से बाहर की तरफ होगी। तो ऑप्शन नंबर सी को छोड़ के सारे सही है, यानी ए बी डी और E, A B D E, option number C is the correct option.
ठीक है, यहां तक सब क्लियर है बेटा। अगला हम लोग देखिए क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर, ये तो फाइव ही है, ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका सही जवाब होगा। अभी देखा क्वेश्चन नंबर सिक्स बेटा, सभी लोग ट्राई करके देखें, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आपको डायग्राम का भी आइडिया हुआ तो आप बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को करने वाले हैं। Choose the correct experimental circuit arrangement for studying VI characteristics of PN junction diode. एक पीएन जंक्शन डायोड की बात है। अब सर ये पीएन जंक्शन डायोड का तो क्वेश्चन ही नहीं, आपको सिर्फ इतना समझ में आना चाहिए कौन सा करेक्ट वाला है, तो कुछ बेसिक आइडिया होना चाहिए। जैसे यहां देखिए वोल्ट मीटर और अमीटर देके रखा हुआ है, एक अमीटर मैंने लगाया हुआ है। अमीटर हमेशा सीरीज में यानी श्रेणी में लगाया जाता है, जबकि जो वोल्ट मीटर है बेटा वो हमेशा पैरेलल में लगाया जाता है, पैरेलल में यानी कि समांतर में लगाया जाता है। तो इतना भी आपको पता है तो मैक्सिमम तो सर आप ऐसे ही गलत कर दोगे ऑप्शंस को, कैंसिल करते जाओगे और सही आंसर तक पहुंच जाओगे। पहले ही ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन, अब देखो इन्होंने एक चीज और दी है, अग्रदिशिक बायस यानी फॉरवर्ड बायस, ये लिखा है फॉरवर्ड बायस। तो एक चीज और हमारी जानकारी में होनी चाहिए कि फॉरवर्ड बायस जो है, फॉरवर्ड बायस यानी अग्र अभिनति, अग्र अभिनति, इसमें पी क्षेत्र जो है बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है और एन क्षेत्र बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है। तो देखो पहला वाला, ये बेसिक बातें हमको पता है, तो पहला वाला ऑप्शन वोल्ट मीटर देखो समांतर में लगा है, साइड में लगा है, सही है। अमीटर देखो बेटा श्रेणी में लगा है, इसी रास्ते पे लगा है, ये भी सही है। लेकिन देखो ये अग्र अभिनति में नहीं है क्योंकि पी क्षेत्र बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है और ये पश्च अभिनति का हो जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर ए जो है गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी में देखो अमीटर हमने समांतर में जोड़ दिया तो ये भी गलत हो जाएगा, यहां लग ही नहीं सकता। वोल्ट मीटर श्रेणी में जोड़ दिया, जोड़ दिया सर, ये भी गलत हो गया। इसको देखो वोल्ट मीटर समांतर में जुड़ा है, सही है। अमीटर श्रेणी में जुड़ा है, सही है। और पी क्षेत्र बड़े टर्मिनल से यानी पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, तो option number C is the correct option. <clears throat> सबको क्लियर हो गया होगा, इसमें अपने को कोई अलग से जरूरत नहीं है इसको सॉल्व करने की। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन।
इसको समझने की कोशिश करें। In the figure an alpha particle moves a distance L in a uniform electric field as shown. इस तरह से एक अल्फा पार्टिकल चल रहा है। ध्यान से देखें आप, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है जबकि अल्फा पार्टिकल इधर जा रहा है। अल्फा पार्टिकल के ऊपर दो पॉजिटिव चार्ज होते हैं। आप जानते हो तो हीलियम टू प्लस न्यूक्लियस को हम लोग अल्फा पार्टिकल बोलते हैं, इसी को अल्फा पार्टिकल कहा जाता है। तो अल्फा पार्टिकल के ऊपर दो पॉजिटिव चार्ज है और पॉजिटिव चार्ज को हमेशा फील्ड अपने साथ ले जाने की कोशिश करती है। तो ऑल्दो क्या हो रहा है कि अल्फा पार्टिकल इधर जा रहा है, लेकिन फील्ड इसके ऊपर एक फोर्स लगाएगा और कहेगा कि मेरे साथ चल। इसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है बेटा अपोजिट डायरेक्शन में, तो धीरे धीरे पहले ये तेजी से जा रहा था, लेकिन धीरे धीरे इसकी स्पीड कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है क्या? इसकी स्पीड कम हो रही है, क्यों? क्योंकि ये फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है। सवाल में पूछा क्या है? सवाल में पूछा है sir, does the electric field do a positive और नेगेटिव चार्ज? इलेक्ट्रिक फील्ड, विद्युत क्षेत्र, इस अल्फा पार्टिकल पे पॉजिटिव वर्क कर रहा है या नेगेटिव वर्क कर रहा है? पॉजिटिव और नेगेटिव वर्क, कौन सा वर्क ये कर रहा है? तो ध्यान से देखें, फोर्स फील्ड लगा रही है इस डायरेक्शन में, लेकिन पार्टिकल चल रहा है इस डायरेक्शन में। तो क्योंकि फोर्स की और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन अपोजिट है, बल की और विस्थापन की दिशाएं अलग-अलग है, इसलिए जो वर्क हो रहा है ये नेगेटिव होगा। तो एक बात तो पक्की हो गई सर कि जो वर्क हो रहा है वो तो नेगेटिव हो रहा है, और इन्होंने पहले वर्क ही पूछा है, तो ये पॉजिटिव वाला बी और डी ये तो गलत हो ही गया। दूसरा देखें, does the electric potential energy of particle increases और डिक्रीजेस? तो देखो इसके पास एक काइनेटिक एनर्जी थी, अल्फा पार्टिकल जब चल रहा था तो इसके पास एक एनर्जी थी, धीरे धीरे वो काइनेटिक एनर्जी गायब हो गई देखते देखते। देखो बहुत तेज, बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी थी, धीरे धीरे चल रहा था, इसकी गतिज ऊर्जा कम हो गई, और काइनेटिक एनर्जी अगर इसकी कम हो गई है तो सर वो किसी ना किसी एनर्जी में कन्वर्ट ही हुई होगी। तो स्थितिज ऊर्जा इसकी बढ़ गई है, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई है, इसके पास गति की वजह से जो ऊर्जा थी वो जैसे जैसे इसका वेग कम होगा, इसकी वेलोसिटी कम होगी, गतिज ऊर्जा कम होगी और बन जाएगी स्थितिज ऊर्जा। तो स्थितिज ऊर्जा लगातार इसकी बढ़ती रहेगी, यानी हमारे पास ऑप्शन नंबर ए जो रहेगा वो सही आंसर रहेगा कि कार्य तो ऋणात्मक हो रहा है लेकिन पोटेंशियल एनर्जी इसकी बढ़ रही होगी। ऑप्शन नंबर सी भी गलत है, ठीक है, तो इसको भी अलग से सॉल्व करने की हमको जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखें बेटा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट। एक पच्चीस माइक्रोफैरेड, पच्चीस माइक्रोफैरेड धारिता यानी कैपेसिटेंस हमारे पास दे रखा है 0.10 हेनरी। अब यहाँ पॉइंट के बाद अपन लास्ट के जीरो कितने भी लगा सकते हैं और है तो नहीं भी लगाना चाहे तो नहीं भी लगाए, तो मैंने नहीं लगाया इसको थोड़ा सिंप्लीफिकेशन के लिए। ये L की वैल्यू है एंड 25 ओम का रेजिस्टेंस है sir. R are connected in series with an AC source of EMF. हमारे पास एक एसी का सोर्स भी है जिसका ईएमएफ का इक्वेशन दे रखा है। बेटा एसी चैप्टर का एक क्वेश्चन है, V is equal to V naught sine omega t। ये इक्वेशन आपने देखी होगी एसी में, उसी तरह की इक्वेशन क्वेश्चन में गिवन भी है हमको। E is equal to 310 दे रखा है हमको साइन 314 टी। इसको अगर आप कंपेयर करो, इसने पूछा क्या है पहले हम ये देख लेते हैं। एसी स्रोत की आवृत्ति पूछी है, what is the frequency of AC, F पूछा है, F हमसे पूछा है। और बहुत सिंपल है बेटा, अगर ये इक्वेशन दी है तो हमको इक्वेशन देखते ही समझ में आ जाएगा कि ओमेगा की वैल्यू कितनी है, 314, 314, ओमेगा बराबर 314 दे रखा है बेटा। और ओमेगा को लिखा जा सकता है 2 पाई एफ। अगर ओमेगा की वैल्यू 2 पाई एफ लिख दी तो एफ निकालना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। देखो 2 पाई को अपॉन में पहुंचा दो, एफ is equal to 314 upon 2 pi. चले देखें, एफ is equal to 314 upon 2 और पाई को लिख दिया 3.14। डेसिमल जैसे ही हटाओगे, डेसिमल हटाएंगे, डेसिमल के बाद दो संख्याएं तो ऊपर दो जीरो आ जाएगा। 314 से 314 काटते ही आपके पास F बराबर बचेगा 100/2 यानी 50 हर्ट्ज। ये F का मान दे रखा है sir, F is equal to 50 hertz, option number C is the correct option. अगला सवाल हम लोग देखेंगे। अगला सवाल है the same current is flowing in two AC circuit. दो एसी सर्किट है हमारे पास जिसमें बराबर करंट हम लोग फ्लो करा रहे हैं। The first circuit contains a pure inductor, एक प्योर इंडक्टर है फर्स्ट सर्किट में। देखिए हमारे पास एक दो सर्किट दे रखा है एसी सर्किट, पहले में प्योर इंडक्टर है and the second a capacitor, और दूसरे में जो है एक कैपेसिटर है। दो सर्किट बनाए सर हमने एसी के। ये रहा एक एसी सर्किट हम लोगों ने बनाया जिसमें एक में प्योर इंडक्टर है और एक में प्योर कैपेसिटर है, एक में शुद्ध प्रेरकत्व है और एक में शुद्ध धारिता है। क्या बोल रहा है question, if the frequency of AC is increased, यदि एसी की आवृत्ति को बढ़ाते जाया जाए, लगातार हम एसी की आवृत्ति को बढ़ाते रहे, तो क्या होगा? Then the current will be, current के साथ क्या होगा? तो देखो करंट जो है बहुत सिंपल सी बात है, current I is equal to V upon X. आप लोगों ने अगर एसी वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो बहुत बेसिक फॉर्मूला है। अगर हम लोग चाहते हैं आई की वैल्यू निकालना, करंट की वैल्यू निकालना, तो करंट की जो वैल्यू है ये V और X दो चीजों पे डिपेंड करती है। अब हम दोनों की फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं, देखो ध्यान से, और फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं, पूछ रहे हैं करंट में क्या चेंज आएगा, तो देखो दोनों में अलग-अलग चेंजेस आएंगे। कारण क्या है कि ये जो हम शुद्ध प्रेरकत्व वाला X देखेंगे, इसके कारण जो अवरोध उत्पन्न हो रहा है जिसको हम प्रतिघात कहते हैं, XL, ये होता है ओमेगा एल के बराबर। अगर आपने आवृत्ति को बढ़ाया है तो ओमेगा बढ़ेगा। आप सवाल में कह रहे हैं if the frequency of AC is increased, यदि एसी की आवृत्ति बढ़ाई जाए तो देखिए आवृत्ति अगर आप बढ़ाएंगे तो ओमेगा बढ़ेगा, आवृत्ति बढ़ाइएगा तो ओमेगा बढ़ जाएगी, और ओमेगा बढ़ेगा तो एक्सएल बढ़ेगा, और सर एक्सएल अगर बढ़ेगा तो आई कम होगा, एक्सएल बढ़ेगा तो आई कम होगा। तो सर पहले सर्किट में तो आवृत्ति बढ़ाने से धारा कम हो रही है, दूसरे में क्या होगा? तो दूसरे का एक्सएल देखो, एक्सएल होता है वह एक्स सी, देखो ये सी है क्योंकि, तो एक्स सी रहेगा क्योंकि धारिता है यहां पर, तो ये भी प्रतिघात है, लेकिन ये शुद्ध संधारित्र के लिए, शुद्ध धारिता के लिए प्रतिघात है, तो शुद्ध धारितीय प्रतिघात है एक्स सी बराबर वन अपॉन ओमेगा सी। यहां आप ध्यान से देखो कि अगर आपने आवृत्ति को बढ़ाया, एसी की आवृत्ति एफ को बढ़ाया तो ओमेगा बढ़ेगा, लेकिन ओमेगा के बढ़ने से एक्स की वैल्यू कम हो जाएगी, और एक्स की वैल्यू अगर कम हो गई तो धारा बढ़ जाएगी, एक्स की वैल्यू कम हो गई तो धारा बढ़ जाएगी। यानी देखो आवृत्ति बढ़ाने पर ही पहला जो हमारे पास सर्किट था, पहला जो परिपथ था, उसमें धारा कम हो रही है लेकिन दूसरे वाले में बढ़ रही है। तो पहले में धारा कम हो जाएगी, प्रथम में कम हो जाएगी और द्वितीय में बढ़ जाएगी। Decrease in first and increase in second. Option number D is the correct option. ध्यान से सभी लोग इसको देख लें, बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन था हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ें। Which of the following change is observed when light travels from air to glass?
ठीक है, इनमें से कौन सा परिवर्तन हमको नजर आएगा जब लाइट हवा से कांच में जाएगी? तो प्रकाश का, रे ऑप्टिक्स का बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। हम जानते हैं कि जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है तो उसकी तरंग दैर्ध्य भी कम हो जाती है और उसका वेग भी कम हो जाता है। जब एक लाइट रे रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाएगी तो उसका वेवलेंथ भी कम हो जाएगा और उसका स्पीड भी कम हो जाएगा। तो वही इन्होंने कहा एयर टू ग्लास जा रहा है, डेंसर मीडियम में जा रहा है, तो wavelength and speed light only कौन बदलता हुआ दिखाई देगा? सर स्पीड बदलते हुए दिखाई देगी, फ्रीक्वेंसी तो कभी बदलती नहीं है, वेवलेंथ दिखाई देगी, या दोनों चेंज हो गए? तो ऑप्शन नंबर डी जो है it is the correct option कि दोनों चीजें बदल जाएगी, दोनों कम हो जाएगी। आगे देखें हम क्वेश्चन नंबर 11 को, सवाल नंबर 11 को। तो P1 and P2 are two Polaroid. तो सर ये डायग्राम देके रखा हुआ है, दो पोलरॉइड हमारे सामने है, दो हमारे सामने ध्रुवक रखे हुए हैं जो ध्रुवण करने के लिए, पोलराइजेशन करने के लिए काम में आते हैं, और ये अनपोलराइज्ड लाइट है, अध्रुवित प्रकाश। अब सर ये पहले इससे गुजरेगी, फिर जो प्रकाश हमको मिलेगा, मान लो उसकी तीव्रता I1 है, तो अब वो इससे गुजरेगा और इससे गुजरेगा, फिर तीव्रता बदलेगी, तीव्रता मान लो हो जाएगी I2। इसको हम लोग आगे बनाएंगे भी। तो अध्रुवित प्रकाश की तीव्रता आई नॉट है, यहां पे जो तीव्रता थी आई नॉट थी, एवं पारगमित प्रकाश की जो तीव्रता है, सबसे बाहर जो प्रकाश निकल रहा है इसकी तीव्रता थ्री आई नॉट बटे एट है। तो P1 और P2 के अक्ष के मध्य कोण कितना है? तो ये बिल्कुल ध्रुवण वाला क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। हमारे पास देखिए दो पोलराइजर है, दो ध्रुवक है, एक का ध्रुवण वाला अक्ष तो यही है और दूसरे के ध्रुवण वाले अक्ष को मैं यहां से मान लेता हूं थीटा कोण पर है। इन्होंने कहा कि पहले जो प्रकाश आ रहा है अध्रुवित प्रकाश है, अध्रुवित प्रकाश मतलब unpolarised light, non polarised light है, और जैसे ये पोलराइजर से पास होगी तो ये ध्रुवित प्रकाश बन जाएगा। इसकी तीव्रता आई नॉट थी, यहां तीव्रता I one होगी जो कि आई नॉट से आधी होगी। अब क्यों होगी सर आई नॉट से आधी? तो ये जो पोलराइजर है, ये जो ध्रुवक है, अध्रुवित प्रकाश को समतल ध्रुवित प्रकाश या ध्रुवित प्रकाश ही लिख देता हूं इसको मैं, ध्रुवित प्रकाश, प्लेन पोलराइज्ड लाइट, समतल ध्रुवित प्रकाश कहते हैं इसको। तो ये सर पोलराइज्ड हो गया है, ये जो है पोलराइज्ड हो गया है बेटा, ध्रुवित हो गया है, इसलिए इसकी तीव्रता आधी हो गई है। आप लोगों ने ध्रुवण वाला चैप्टर पढ़ा ही होगा, वेव ऑप्टिक्स का चैप्टर है तरंग प्रकाशिकी का, तो आप जानते होंगे कि जब भी अध्रुवित प्रकाश ध्रुवित, ध्रुवित प्रकाश में बदलता है, unpolarised light plane polarised light में बदलती है, तो उसकी इंटेंसिटी, उसकी तीव्रता आधी हो जाती है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं आप। अब सर, अब जब यहां से प्रकाश गिरेगा तो इस तीव्रता का गिर रहा है I one का, तो बाहर निकलेगा, तो इसके लिए हम लोग जानते हैं हमारे पास एक फॉर्मूला है, सबको याद होगा फॉर्मूला। तो वो क्या होगा कि अगर यहां से बाहर निकल रही है तीव्रता I to, तो I to जो होगा I one का कॉस स्क्वायर थीटा टाइम्स होगा। I two is equal to I one into cos square theta. सबको याद होगा ये फॉर्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करते हैं हम लोग क्लासेस में, है ना। पोलराइजेशन में और तो कोई बहुत ज्यादा फॉर्मूले है ही नहीं, दो ही फॉर्मूले बनते हैं, ब्रूस्टर लॉ का बनता है <clears throat> जिसको हम ध्रुवण कोण या फिर एंगल ऑफ पोलराइजेशन बोलते हैं। ये है हमारे पास दूसरा formula, I two is equal to I one cos square theta. आप देखो ध्यान से, आई टू की वैल्यू क्वेश्चन में हमको गिवन है कि बाहर जो तीव्रता है वो three I naught by eight है, three I naught by eight, और I one जो यहां से गिर रहा है सर प्रकाश इसके ऊपर, वो है आई नॉट बाय टू, और यहां है cos square theta. Of course आपसे दोनों के बीच का कोण एंगल ही पूछा हुआ है, यहां से निकालना कोई बहुत कठिन काम नहीं है। टू से कट जाएगा बेटा फोर टाइम्स, आई नॉट से आई not cut जाएगा, मतलब हमारे पास बचेगा क्या, बचेगा sir three by four is equal to cos square theta, या cos theta is equal to root का थ्री बाय फोर यानी root three by two. Simple है बात, मतलब सर रूट तीन बटे दो, रूट थ्री बाय टू कब मान होता है तो थर्टी डिग्री पे होता है सर, साइन सिक्सटी या कॉस थर्टी, तो कॉस का थर्टी डिग्री का एंगल दे रखा है सर, ये cos theta is equal to इसको कॉस थर्टी लिखा जा सकता है। तो यहां से क्लियरली समझ में आता है कि theta is equal to thirty degree. Clear है बात। चलिए आगे देखिए, तो objective of a reflecting telescope is, एक परावर्ती दूरदर्शक का जो अभिदृश्यक लेंस होता है, आगे वाला लेंस या अभिदृश्यक होता है जिसको हम ऑब्जेक्टिव बोलते हैं, तो ये परावर्तन पर आधारित है और परावर्तन के लिए एक लेंस का उपयोग हम करते हैं, वो है कॉन्केव लेंस, यानी सॉरी एक दर्पण का उपयोग हम लोग यहां पर कर रहे हैं, वो है अवतल दर्पण यानी कॉन्केव मिरर। ठीक है, चलिए आगे देखें हम लोग, अगला क्वेश्चन है, एक एसी जनरेटर है हमारे पास। In an AC generator when the plane of armature is perpendicular to the magnetic field, what will be the magnitude of magnetic flux passing through the coil and the EMF induced in the coil will be? तो देखो ध्यान से, एक प्रत्यावर्ती धारा जनित्र है, जनरेटर है, जब कुंडली का तल चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत होता है उस समय कुंडली से निकलने वाला चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा, परिमाण उसका कितना होगा और कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल कितना होगा। मतलब इसको आप थोड़ा सा ऐसा समझें कि ये चुंबक है, ये चुंबकीय क्षेत्र होगा नॉर्थ से साउथ की तरफ, और हमारे पास एक आर्मेचर है बेटा, ये इस आर्मेचर को हम लोगों ने ऐसे रखा हुआ है। कैसे, तो किस तरह से रखा है इसको, इस तरह से प्लेन के चुंबकीय क्षेत्र ऐसे जा रहा है। और अगर मैं यहां पर आपके लिए इस मोबाइल को लेकर के दिखाता हूं तो ये बेटा चुंबकीय क्षेत्र अगर ऐसा है इस तरह से, और इस क्षेत्रफल को भी आप देखें, ये जो आपके पास एरिया है ये भी इसी में आ रहा है, तो बहुत कम लाइन ऑफ फोर्स इसको पास करेंगी। लेकिन अगर चुंबकीय क्षेत्र यानी मैग्नेटिक फील्ड और ये प्लेन परपेंडिकुलर हो एक दूसरे के, तो मैक्सिमम जो यहां से लाइन ऑफ फोर्स जा रही है वो इससे पास होगी, मतलब फ्लक्स मैक्सिमम होगा। तो सबसे पहली चीज तो हमको ये समझ में आ गई, सबसे पहली चीज ये समझ में आ गई कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स ये पूछ रहा है हमसे ये तो मैक्सिमम होगा, फाई जो होगा फाई मैक्सिमम होगा। और सर क्योंकि इस समय कोई भी फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा, इसीलिए इंड्यूस्ड ईएमएफ इसमें जीरो होगा। जो ईएमएफ इसके अंदर इंड्यूस्ड होगा वो जीरो होगा इस टाइम पे। तो यही अपन ऑप्शन में ढूंढ भी लेते हैं। चुंबकीय फ्लक्स एवं प्रेरित विद्युत वाहक बल दोनों अधिकतम होंगे तो ये गलत है। चुंबकीय फ्लक्स एवं प्रेरित विद्युत वाहक बल दोनों शून्य होंगे, ये भी गलत है।
चुंबकीय फ्लक्स शून्य होगा, यह भी गलत है। चुंबकीय फ्लक्स अधिकतम होगा और प्रेरित विद्युत वाहक बल शून्य होगा। विद्युत वाहक बल यानी ईएमएफ। तो magnetic flux is maximum and the induced EMF is zero. ये होगा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अगला क्वेश्चन हम देखें, क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बाद ये एक मैच द कॉलम है हमारे पास, बड़ा ही सिंपल मैच द कॉलम है। अब मैच द कॉलम की सबसे अच्छी बात क्या है कि आप एक दो लोगों को भी मैच कर लेते हो तो आपका आंसर सही आ जाता है। लाइक like सबसे पहले देखा जाए minimum magnetic moment associated with orbital motion of electron in first orbit. तो ये सब लोग जानते हैं, बहुत बेसिक फॉर्मूला है कि एक न्यूक्लियस के पास, एक नाभिक के पास एक इलेक्ट्रॉन सर चक्कर लगा रहा है पहली कक्षा में, फर्स्ट ऑर्बिट में। तो इसके मोशन की वजह से इसके पास एक चुंबकत्व है, मैग्नेटिज्म है, यानी इस इलेक्ट्रॉन के पास भी अपना एक मैग्नेटिक मोमेंट है, चुंबकीय आघूर्ण है। तो वो कितना है? तो सर इसके पास तो कम ही होगा, इसके पास कम ही होगा, ये कम मोशन कर रहा है। दूर कोई होगा तो ज्यादा मोशन करेगा, उसका मैग्नेटिक मोमेंट ज्यादा होगा। तो सबसे कम मैग्नेटिक मोमेंट पहली कक्षा का, पहली क्लास का, पहली ऑर्बिट का जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, इसी का मैग्नेटिक मोमेंट सबसे कम है, मिनिमम है, और इसी को हम एक बोर मैग्नेटन कहते हैं। तो यही उसने पूछा भी है कि minimum magnetic moment associated with orbital motion of electron in first orbit, तो वो कितना होगा? It is known as Bohr magneton, यानी फर्स्ट का तो आ गया सर थर्ड। तो हम देख ले फर्स्ट का थर्ड दे रखा है क्या किसी में? फर्स्ट का फर्स्ट दे रखा है, गलत है। फर्स्ट का सेकंड दे रखा है, गलत है। दो ऑप्शन तो गलत ही हो गए सर। सी और डी में ऐसा देके रखा हुआ है। दूसरा देखे सर पैरामैग्नेटिक मटेरियल, तो आपने पढ़े होंगे जो अनुचुंबकीय पदार्थ है उनका जो म्यू होता है या उनकी मैक्सिमम चीजें जीरो से ज्यादा होती, पॉजिटिव होती है। और जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं यानी हमारे पास जो डायामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं उनकी अधिकांश चीजें चाहे वो म्यू हो काई हो, वो एक से कम होता है यानी नेगेटिव होता है या इन जनरल नेगेटिव होता है। और अगर हम बात करें फेरोमैग्नेटिक की तो उसके लिए सारी वैल्यू पॉजिटिव भी होती है, एक से बड़ी होती है और मैक्सिमम होती है, मतलब थोड़ी बहुत नहीं होती, एक से ज्यादा, काफी ज्यादा होती है। पर ये पैरामैग्नेटिक की बात कर रहा है तो इसका जो रिलेटिव परमिएबिलिटी होता है म्यू आर, तो it is greater than one.
तो सेकंड वाले का देखो फर्स्ट वाला बन गया, सेकंड वाले का फर्स्ट वाला बन गया। हम सभी लोग पढ़ चुके हैं इस चीज को तो कि mu R is greater than one, एक से ज्यादा होता है। तो सेकंड वाले का फर्स्ट आ गया सर, तो बी वाले का फोर्थ दे रखा है गलत, बी वाले का फर्स्ट दे रखा है सही, तो option number D is the correct option. अब बाकी के दो आपको याद हैं तो भी ठीक है, नहीं याद है तो भी ठीक है, आपको पता लग ही गया कि सी वाले का फोर्थ है और डी वाले का सेकंड। सी वाले का फोर्थ है, ये रहा sir, magnetic moment per unit volume is called intensity of magnetization. ये आई है, अगर आपने इसका फॉर्मूला भी शायद पढ़ा होगा, I is equal to M upon V। Unit volume में कितना जो मैग्नेटिक मोमेंट क्रिएट हो रहा है उसी को हम इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन कहते हैं। चुंबक, चुंबकन की तीव्रता, ठीक है, चुंबकन की तीव्रता इसको हम कहते हैं। आगे बढ़े बेटा, two coils of self inductance, दो कॉइल है सर सेल्फ इंडक्टेंस की, L1 और L2 इनका सेल्फ इंडक्टेंस है, are kept close to each other, इन दोनों को एक दूसरे के पास पास रखा हुआ है, so that the effective flux is one in one is completely is completely linked with the other. तो सर कंप्लीटली लिंक्ड है मतलब तुमने फॉर्मूला पढ़ा होगा बेटा जरूर, L is equal to K under root L one L two. यहां पे K जो है इसको हम कपलिंग कांस्टेंट कहते हैं, इसको कपलिंग कांस्टेंट कहते हैं बेटा। और L1 L2 आप जानते होंगे ये प्रेरकत्व है, स्वप्रेरकत्व दोनों कुंडलियों के, सेल्फ इंडक्टेंस। और ये क्या है सर M, ये म्यूचुअल इंडक्टेंस है, ये अन्योन्य प्रेरकत्व है। तो what is the mutual inductance M? तो K sir अगर कप, कपलिंग कांस्टेंट क्योंकि कंप्लीटली है तो K की वैल्यू वन है, क्यों? क्योंकि कंप्लीटली लिंक्ड है, पूरी तरह से वो उससे जुड़ा हुआ है, तो पूरा फ्लक्स जो एक कॉइल से निकलेगा वो दूसरे कॉइल को मिल जाएगा, तो K की वैल्यू वन हो गई, हंड्रेड परसेंट हो गया ये। तो हमारे पास ये फॉर्मूला क्या बच गया बेटा? फॉर्मूला बच गया m is equal to one into L one L two, और इसको भी ठीक से लिखो तो सर ये एल वन एल टू की पावर वन बाई टू है m की वैल्यू। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है सर? रूट का one by two L one L two power में रूट का वन बाई टू। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बेटा। आगे देखें, अगेन हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, विद्युत चुंबकीय तरंगे, इस चैप्टर का एक क्वेश्चन है।
और आपको सिर्फ हर वेव का यूज क्या है ये पता होना चाहिए था। जैसे जो माइक्रोवेव है सर, ये एयरक्राफ्ट में यूज होती है, देखिए सामने ही दे रखा है इसका। माइक्रोवेव्स का यूज आप लोग कहां कहां करते हैं, तो सर एयरक्राफ्ट में हम यूज करते हैं, जीपीएस में इसका यूज होता है, ब्लूटूथ में इसका यूज होता है, ठीक है, माइक्रोवेव ओवन में इसका यूज होता है, तो एयरक्राफ्ट के नेविगेशन में भी इसका यूज होता है। तो ए का फर्स्ट ही आंसर है। तो देखो ए का फर्स्ट इसमें दिया है, ए का सेकंड दिया है तो ये गलत, ए का फोर्थ दिया है ये गलत, ए का फर्स्ट इसमें भी दिया है। तो आपके पास ए और डी दो ऑप्शन बचे हैं। इसके अलावा किसी भी हम एक को और मिला देते हैं, जैसे ये एक्सरे का ही आपको पता होगा, एक्सरे जो है it is use to study crystal structure. Crystals का जो ये एग्जाम्पल तो सभी लोग लिखते ही हैं, जब भी आपने नोट्स बनाए होंगे तो डेफिनेटली लिखा होगा कि एक्सरे का उपयोग हम लोग ये उपयोग लिखते ही लिखते हैं कि एक्सरे का जो उपयोग होता है बेटा वो क्रिस्टल को पढ़ने के लिए हम करते हैं। तो सी का सेकंड आएगा इन दोनों में से, देखो सी का सेकंड किसमें दिया है सर, सी का सेकंड वाला दे रखा है पहले वाले ऑप्शन में, सी का थर्ड दे रखा है तो ये भी गलत हो गया। तो option number A is the correct option. तो मैच the column वाले क्वेश्चन तो और भी इजी है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, according to Einstein photoelectric equation the plot of kinetic energy of the emitted photoelectrons from a metal versus frequency of incident radiation. तो यहां ध्यान से देखिए आप, काइनेटिक एनर्जी का वर्सेस फ्रीक्वेंसी का आपको एक ग्राफ बनाना है। आपने हो सकता है इस ग्राफ को काइनेटिक एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी के नाम से ना पढ़ा हो, यानी गतिज ऊर्जा और आवृत्ति के नाम से ना पढ़ा हो। इस ग्राफ को आपने शायद निरोधी विभव यानी स्टॉपिंग पोटेंशियल के साथ पढ़ा होगा आवृत्ति का ग्राफ, ठीक है, क्योंकि ये दोनों एक ही चीज है। गतिज ऊर्जा K E is equal to E V naught, ये भी समीकरण आपने फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के नाम से पढ़ा ही होगा, ठीक है। उसमें जब हम स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी निरोधी विभव पढ़ते हैं, वहां एक ग्राफ अपन लोग देखते हैं, इस तरह का एक ग्राफ देखने को मिलता है हमको। और इस ग्राफ की ये जो स्लोप है m, जिसको हम लोग h अपॉन ई से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये जो h अपॉन ई है स्लोप, इस पे से कभी कभी कुछ न्यूमेरिकल्स भी हमको देखने को मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए जब हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो, तो वहां भी हम देखते हैं कि इस ग्राफ का जो स्लोप है, इस ग्राफ की जो वक्रता है, जो ढलान है, वो h अपॉन ई ही है दुनिया की हर मेटल के लिए।
ठीक है, तो सारी धातुओं के लिए इस स्लोप का मान, इस ढलान का मान एच अपॉन ई ही रहेगा और वो किसी चीज पर निर्भर नहीं करता। और यही इस सवाल में पूछा गया भी है कि आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण के अनुसार धातु से उत्सर्जित होने वाला प्रकाशीय इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा एवं आपतित किरण की आवृत्ति, यानी गतिज ऊर्जा में और आवृत्ति के मध्य आपको एक ग्राफ खींचना है। खींचा गया ग्राफ एक सीधी रेखा होती है जिसकी ढलान, ढलान जो है बेटा एच बटे ई है, धातु की प्रकृति पर निर्भर करती है जो कि बिल्कुल गलत है। आपतित विकिरण की तीव्रता पर निर्भर करती है, यह भी गलत है। धातु एवं विकिरण की तीव्रता दोनों पर निर्भर करती है, तो यह भी गलत है। और सभी धातुओं के लिए समान होती है एवं विकिरण की तीव्रता पर निर्भर नहीं करती। तो option number D is the correct option. इसको हम लोग बहुत ही आसानी से कर सकते हैं अगर आपने ये ग्राफ कहीं देखा हो तो। आगे बेटा देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगेन जो क्वेश्चन नंबर 18 है इसमें आपको मैच the column लगाना है। और सबसे पहली चीज अगर देखो ध्यान से, बहुत सिंपल बात ये हो जाती है यहां पर कि अगर आप इन चारों में से फर्स्ट वाले को अगर चेक कर ले तो देखिए ध्यान से, क्योंकि फर्स्ट वाले के साथ ए वाले का फर्स्ट दे रखा है, ए का सेकंड, ए का थर्ड, ए का फोर्थ। अगर आपने फर्स्ट वाला भी चेक कर लिया तो आपको आगे इसको सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, इतना सिंपल क्वेश्चन है। तो सर हमने देखा कि रेंज क्या होती है, तो the largest distance between transmitter and receiver. आपने कम्युनिकेशन वाला जो चैप्टर पढ़ा होगा, कम्युनिकेशन यानी संचार तंत्र वाला आपने चैप्टर पढ़ा होगा, और उस चैप्टर में आपको क्लियरली याद भी होगा कि हमने रेंज का एक फॉर्मूला पढ़ा था और वो दोनों एंटीना के बीच की कुल दूरी को हम लोग कहते हैं। तो सर जो ट्रांसमीटर एंटीना है और रिसीवर एंटीना है, ठीक है, जो सिग्नल को भेजने वाला एंटीना और सिग्नल को ग्रहण करने वाला, उन दोनों के बीच की जो दूरी होती है उसी को हम रेंज कहते हैं। तो फर्स्ट का सेकंड आ रहा है सर, तो option number B is the correct option. आपको आगे सॉल्व करने की इसको जरूरत भी नहीं है। बाकी आप यहां से मैच भी कर सकते हैं कि बैंडविड्थ होता क्या है सर, रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज को, आवृत्तियों की रेंज को हम लोग बैंडविड्थ या बैंड चौड़ाई कहते हैं।
अटेनुएशन क्या होता है बेटा? तो अटेनुएशन या क्षीणता का मतलब हम लोगों ने इसकी भी डेफिनेशन नोट्स में जरूर देखी देखी होगी डेफिनेटली, कि अटेनुएशन या क्षीणता का मतलब होता है सिग्नल में आने वाली कमी, ऊर्जा का ह्रास। सिग्नल की ऊर्जा में जो ह्रास हुआ है, कमी हुई है, उसको अटेनुएशन कहते हैं हम लोग। ट्रांसड्यूसर एक डिवाइस है बेटा जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट करता है, या तो वो ऑडिबल सिग्नल जो है हमारा उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल देता है, या फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल को, विद्युत सिग्नल को ऑडिबल सिग्नल में बदल देता है। ठीक है, चलिए आगे देखें हम लोग क्वेश्चन नंबर 19। प्रकाश का ये क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल सा है, इसको हम लोग ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को। तो बेटा क्या दे रखा है हमको, दो लेंस दे के रखे हुए, तीन लेंस दे के दे रख-, रखे हुए हैं। इन्हें, इन्हें हम लोग फिर से बना लेते हैं बेटा अगले पेज पे। तो पहला हमारे पास उत्तल लेंस है, दूसरा अवतल लेंस है, और तीसरा जो है एक तरफ से समतल है, एक तरफ से उत्तल है, मतलब समतल उत्तल लेंस है। फोकस दूरियाँ बराबर इनकी दे रखी है 10, माइनस दस और प्लस दस। तो पहले मैं एक चित्र बना लेता हूं, एक उत्तल लेंस, फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर, एक अवतल लेंस, फोकस दूरी माइनस दस सेंटीमीटर, और एक समतल उत्तल लेंस, फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर। और क्या-क्या दे रखा है सर? डायग्राम में दे रखा है 20 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर। तो पहला वस्तु से लेंस तक की जो दूरी है ये 20 सेंटीमीटर देके रखी हुई है, ठीक है। लेंस से फिर हमको जो दूरी दे रखी है दूसरे लेंस की वो भी 10 सेंटीमीटर है, दोनों लेंस के बीच की दूरी 10 सेंटीमीटर और अगले दोनों लेंस के बीच की दूरी 20 सेंटीमीटर। ये डायग्राम सर हमको देके रखा हुआ है। और सवाल में क्या कहा है, what would be the position of image formed by the lens combination given in the figure below. ये जो नीचे चित्र बना है इसमें अगर वस्तु को यहाँ रखा जाए तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा ये हमको बताना है। तो बड़ा ही सिंपल है बेटा, आपको आना चाहिए सिर्फ लेंस फॉर्मूला इसको सॉल्व करने के लिए। आपको अगर लेंस फॉर्मूला आता है तो ये क्वेश्चन कोई बहुत कठिन क्वेश्चन आप लोगों के लिए नहीं होगा। चलिए सॉल्व करते हैं हम लोग। सबसे पहले मैं लेंस फॉर्मूला लगा रहा हूं बेटा, जिसके लिए पहले लेंस को हम लोग देखेंगे। इस लेंस की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है और इससे वस्तु रखी है 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। तो मैंने फॉर्मूला लगाया सर, एक बटे एफ वन बराबर एक बटे we one minus एक बटे you one. चलिए एफ वन का मान सर 10 है, प्लस का 10, तो मैंने प्लस का 10 रख दिया। प्रतिबिंब कहां बनेगा वो हमको निकालना है। वस्तु कहां रखी सर, 20 सेंटीमीटर लेफ्ट में पीछे की तरफ, तो u की जगह लिखा है मैंने माइनस का 20। अच्छा माइनस माइनस प्लस का एक बटे बीस होगा, इधर जाएगा तो वापस माइनस का एक बटे बीस हो जाएगा। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखो 20 लघुत्तम आ जाएगा इसका, 20 माइनस दस यानी दस बटे, यहां पे अगर आप देखो तो 20 आएगा, तो ये कितनी बार जाएगा बेटा, दो बार, दो माइनस एक यानी एक बटे we one का मान आएगा एक बटे बीस, और ये वैल्यू प्लस में ही आने वाली है जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं। तो एक बटे बीस आ रहा है, मतलब सर जो we one है क्लियरली समझ में आता है 20 सेंटीमीटर की दूरी पर पहला लेंस प्रतिबिंब बनाने वाला है। अच्छा सर, इस लेंस से 20 सेंटीमीटर दूर अगर हम जा रहे हैं, यहां कहीं इन दोनों के बीच में, क्योंकि 10 सेंटीमीटर तो ये हो गया, 10 सेंटीमीटर यहां कहीं बन रहा है, क्योंकि ये टोटल 20 हमने माना है, तो 10 सेंटीमीटर यहां कहीं बन रहा है। तो सर इस लेंस से 20 सेंटीमीटर दूर मतलब इस लेंस से कितना, 10 सेंटीमीटर ही दूर है। मतलब दूसरे लेंस के लिए जो वस्तु रखी है वो 10 सेंटीमीटर आगे रखी है। चलिए तो दूसरे लेंस के लिए भी फॉर्मूला लगा रहा हूं मैं, एक बटे एफ टू बराबर एक बटे we to minus एक बटे you to. ठीक है, तो एफ टू कितना है बेटा, माइनस का 10, तो एक बटे माइनस दस ले लिया मैंने। एक बटे we to कहां बनेगा वो तो हमको निकालना है, माइनस एक बटे you to, you to देखो प्लस का 10 है, तो यहां पर मैं लिख रहा हूं प्लस का 10। देखो माइनस का एक बटे दस, माइनस का एक बटे दस अगर इधर जाएगा प्लस का होगा और ये जीरो हो जाएगा। मतलब सर एक बटे we to zero, अगर मैं we to को देखूं तो कितना आ रहा है बेटा, एक बटे जीरो, मतलब जीरो का उल्टा जो कि होता है अनंत। मतलब सर ये जो दूसरा लेंस है ये प्रतिबिंब कहां बना रहा है सर, अनंत पर बना रहा है। अगर यहां से अनंत दूरी है तो इस लेंस से कितनी दूरी है, यहां से भी अनंत दूरी है। मतलब सर जो ये जो लेंस है हमारे पास तीसरा लेंस, इसके लिए जब फॉर्मूला लगाएंगे एक बटे एफ थ्री बराबर एक बटे we three minus एक बटे you three, तो इसकी फोकस दूरी है प्लस दस, V3 हमको निकालना है कहां पे प्रतिबिंब बनने वाला है, और U3 मतलब इसकी वस्तु कहां है सर, अनंत पे रखी है, तो यहां पर हम एक बटे अनंत रख देते हैं, जो कि ऑब्वियसली आपको पता है जीरो होता है, तो एक बटे दस बराबर एक बटे we three, यानी we three बराबर दस सेंटीमीटर। अच्छा, इस क्वेश्चन को मैंने पूरी तरह से सॉल्व किया है डिटेल में, इसलिए इसको करने में समय लगा है, वरना ये तीन बार फॉर्मूला लगाना है, फटाफट से आप लोग लगा सकते हैं। ठीक है, हार्डली एक मिनट का एक क्वेश्चन आपके लिए होना चाहिए। तो ये आ गया सर 10 सेंटीमीटर पर फाइनली इमेज यहां से बन रहा है, यहां से 10 सेंटीमीटर दूरी पे बनेगा, तो सर ऑब्जेक्ट से कितनी दूरी पे बनेगा, तो 10 ये था, 20 ये था, 30, 40 और ये हो गया हमारे पास 60। इतना क्लियर है क्या ये बात? तो देखो हमको दे ही रखा था कि ये 20 सेंटीमीटर है, 10 सेंटीमीटर, 30, 30 और 20 ये हो गया 50, 50 और 10 ये हो गया हमारे पास 60। पर इन्होंने टोटल दूरी नहीं पूछी हुई है ऑप्शन में, अगर हम देखेंगे तो इन्होंने यही बताया sir 10 centimetre to the right of third lens, third lens से 10 सेंटीमीटर दूर, तो option number A is the correct option, तीसरे लेंस से 10 सेंटीमीटर दाईं ओर। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम लोग, सवाल नंबर 20 देखें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कोई समय नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अगर आप जानते हैं कि a thin metallic spherical shell, यहां ध्यान से देखें ये शेल देके रखा हुआ है, इसको हिंदी में हम गोलीय कोश बोलते हैं, इसका मतलब है कि सर एक गोला जो है खोखला है, और पूछ क्या रहा है सर कि the force on the charge plus two microcoulomb, ये जो टू माइक्रोकूलम का जो चार्ज रखा है एट द सेंटर, इस पे फोर्स कितना लग रहा है सर, इस पे फोर्स कितना लग रहा है, तो इस पे फोर्स लग रहा है सर जीरो। ऐसा क्यों है सर, क्यों लग रहा है जीरो? तो कारण बड़ा सिंपल है सर, आप जानते हैं F is equal to Q into E, और गोले के अंदर हर बिंदु पर, एक स्फेरिकल शेल के अंदर हर पॉइंट पर इंटेंसिटी जीरो होती है, तीव्रता जीरो होती है। तो तीव्रता को अगर मैंने यहां पे जीरो रखा तो ये आवेश दो कुलाम का हो या चार कुलाम का हो, इस पे कोई बल कार्य नहीं कर रहा होगा। तो फोर्स जो लगेगा, बल जो लगेगा, that will be zero newton. ठीक है, चलिए आगे देखें हम लोग, अगला क्वेश्चन है a carrier wave of peak voltage. एक हमारे पास करियर वेव है बेटा, वाहक तरंग है, जिसका पीक वोल्टेज जो है, अधिकतम जो वोल्टेज है वो है चौदह वोल्ट का सर। तो जो कैरियर वेव है उसका अधिकतम मान ही आयाम कहलाता है। जो वाहक तरंग है, करियर वेव है, इसका अधिकतम मान क्या कहलाएगा बेटा, आयाम। आयाम को मैं ऐसे दर्शाता हूं और वाहक तरंग की वजह से, करियर वेव की वजह से ए सी से दर्शा रहा हूं। जो मान मुझे दे रखा है चौदह वोल्ट का, ठीक है, is used to transmit a message, इस वाहक तरंग का हमने उपयोग किया। What should be the peak voltage of modulating signal? Sir जो हमारे पास मॉडुलन संकेत है, मॉडुलन सिग्नल है, उसका आयाम कितना होगा, पीक वैल्यू कितनी होगी? To have a modulation index, जिसके लिए मॉड्यूलेशन इंडेक्स जिसको हम लोग म्यू बोलते हैं, वो 70% हो। अच्छा, 70% को हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं बेटा, 70/100 यानी 7/10 यानी 0.7, ऐसा भी लिखा जा सकता है। अब देखो बहुत ही सिंपल है, अगर आपने ये चैप्टर पढ़ के रखा है कम्युनिकेशन वाला तो बहुत सिंपल फॉर्मूला है, म्यू बराबर ए एम अपॉन ए सी। तो म्यू का जो मान है वो अपने को 0.7 दे रखा है, ए एम हमको निकालना है और ए सी की वैल्यू दे रखी है 14। आप इधर ले जाएं इसको, मल्टीप्लाई कर दें, ए एम बराबर 14 इंटू जीरो पॉइंट सेवन। तो देखो हम लोग इसको बनाए तो सात चौक अट्ठाईस, ट्वेंटी एट का एट कैरी गया 2 और सेवन नाइनटी एट, लेकिन एक डेसिमल है तो 9.8 volt will be the correct answer. जो मॉडुलन तरंग है, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल है, उसका जो पीक वैल्यू होगा, पीक वोल्टेज होगा, वो 9.8 वोल्ट का होगा। ठीक है, तो 9.8 volt option number C is the correct option. अगला क्वेश्चन हम देखें, 8 आइडेंटिकल स्फेरिकल ड्रॉप्स, आपको 8 बूंदे दे रखी है सर, 8 छोटी छोटी बूंदे। ठीक है, तो हमारे पास सर 8 छोटी छोटी बूंदे हैं और इन बूंदों को मिलाकर के हम एक बड़ी सिंगल लार्ज ड्रॉप बना रहे हैं, एक बड़ी बूंद बना रहे हैं। Potential of this large drop, इस बड़ी ड्रॉप का पोटेंशियल आपको निकालना है अगर छोटी ड्रॉप का पोटेंशियल 9 वोल्ट है तो। अब देखो बड़ी ड्रॉप का पोटेंशियल कैपिटल वी से दर्शा रहा हूं मैं, ये मुझे निकालना है, और छोटी ड्रॉप का जो पोटेंशियल है, छोटी ड्रॉप का जो विभव है छोटी बूंद का, वो 9 वोल्ट का है, एक बूंद का। ठीक है, लेकिन आप जानते होंगे कि विभव जो है वो संरक्षित नहीं रहता, इंपॉर्टेंट बात है, नहीं तो आप करें कि सर एक बूंद पे 9 वोल्ट है तो 8 पे कितना हो जाएगा, 72 वोल्ट, लेकिन ये गलत है क्योंकि विभव संरक्षित नहीं होता, आवेश संरक्षित रहता है। एक जगह जितना आवेश खत्म हुआ दूसरी जगह उतना आवेश आ जाता है, लेकिन एक जगह जितना विभव कम हुआ जरूरी नहीं है कि उतना विभव दूसरी जगह बढ़ जाए। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं सर विभव संरक्षित नहीं होता, इसका एक फॉर्मूला होता है n की power two by three into V.
बड़ी बूंद का विभव निकालना है, छोटी बूंद के विभव में एक संख्या का गुणा करना। संख्या क्या है सर? एन की घात दो बटे तीन। एन क्या है सर? एन है बूंदों की संख्या, तो बूंदे हमको आठ दे रखी है, तो यहां लिखेंगे आठ दो की घात तीन इंटू we का मान कितना है सर? नौ वोल्ट। देखो आठ को लिखा जा सकता है दो की घात तीन, पावर में दे रखा है सर, ठीक है, दो की घात तीन हमने लिख दिया, पावर में दे रखा है दो बटे तीन इंटू में नौ। साफ साफ दिखाई दे रहा है सर ये कटता ही होगा, तीन से तीन कट जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा? हमारे पास बचेगा सर, हमारे पास बचेगा क्या? हमारे पास बचेगा सर दो की घात दो इंटू नौ, दो की घात दो मतलब चार इंटू नौ मतलब छत्तीस वोल्ट। ठीक है, तो छत्तीस वोल्ट विभव होगा इस बड़ी बूंद का। क्लियर है? चलिए आगे देखें हम लोग, which of the following is an example of nuclear fusion? Sir नाभिकीय संलयन का कौन है इनमें से जो उदाहरण है? तो सर ये तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, आप सबने आज तक कई बार सुना होगा कि सर सूर्य में जो अभिक्रिया होती है उसे को हम लोग कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन या नाभिकीय संलयन। इसमें हाइड्रोजन आपस में मिलकर हीलियम का निर्माण करते हैं। तो यहां पर साफ साफ है सर, ये ऑप्शन नंबर सी दे रखा है, कोई भी इसको पहचान सकता है कि सर हाइड्रोजन से हीलियम का बनना न्यूक्लियर फ्यूजन है, नाभिकीय संलयन है। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए सर, किरचॉफ का प्रथम नियम, Kirchhoff first law, summation I is equal to zero किस संरक्षण के बारे में है? तो सर किरचॉफ के दो नियम हैं। किरचॉफ का जो पहला नियम है केसीएल, ये आवेश संरक्षण पर आधारित है, जबकि किरचॉफ का जो दूसरा नियम है वो ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। तो इसने पहले नियम के बारे में पूछा है जो कि आवेश के संरक्षण पर आधारित है, तो charge conservation will be the correct option. अगला क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा सिंपल क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 हमारे पास, under the influence of a uniform magnetic field a charged particle moves with a constant speed v in a circular radius. देखो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, यानी एक समान चुंबकीय क्षेत्र की वजह से एक वृत्तीय मार्ग पे, आर त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पे एक कण, आवेशित कण घूमने लगता है। तो आपको याद आ ही गया होगा कि एक आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र बी के अंदर घूम रहा होता है अगर, तो ऐसे वृत्तीय मार्ग पे घूम रहा है सर, ठीक है। इसकी त्रिज्या को मैं अगर आर बोल दूं तो आपको सबको पता होगा इसका वेग कितना होता है और इसका समय कितना होता है, आवर्तकाल कितना होता है। तो आवर्तकाल होता है सर इसका m into two pi upon B into Q. कौन कौन क्या क्या है बेटा? तो m जो है, m तो है इस कण का द्रव्यमान जो घूम रहा है, इस पर जो आवेश है वो Q आवेश है सर, ये भी समझ में आता है। R त्रिज्या के मार्ग में घूम रहा है, B चुंबकीय क्षेत्र है। तो आवर्तकाल का ये सूत्र होता है, हम लोग जानते हैं। और देखो इसमें यही पूछा है कि कण का जो परिक्रमण काल है, टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन है पार्टिकल का, वो किस पे डिपेंड करता है किस पे नहीं। तो सर ये मास पे डिपेंड करता है, फील्ड पे डिपेंड करता है, चार्ज पे डिपेंड करता है। पहला ऑप्शन है कि ये जो आवर्तकाल है टी, ये आश्रित है किस पर? आवर्तकाल आर पर है, दोनों पर आश्रित है। इंग्लिश में अपन देख लेते हैं बेटा, वी है, यहां पे एक मिसप्रिंट है। मिसप्रिंट क्या है, यहां पर ये ठीक से कॉपी नहीं हुआ कि डिपेंड्स ऑन we, we पर निर्भर करता है, वेग पर निर्भर करता है, लेकिन आर पर निर्भर नहीं करता। तो वी पर आश्रित है किंतु आर पर नहीं है। तो सर ये वी पे भी डिपेंड नहीं कर रहा है, आर पे भी डिपेंड नहीं कर रहा, ना तो इसके सूत्र में वी आ रहा है, वेग आ रहा है आवेशित कण का, ना ही त्रिज्या आ रही है आर, ठीक है, तो उस पर निर्भर ही नहीं कर रहा। सर we और आर दोनों पे आश्रित करता है, ये भी गलत है। आर पर निर्भर करता है किंतु वी पर निर्भर नहीं करता, ये भी गलत है, ठीक है। Depends on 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 both V and R, और दोनों पर आश्रित है, ठीक है, दो इज इंडिपेंडेंट ऑफ, ठीक है, आश्रित नहीं है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। देखो आर पे और वी पे दोनों पर आश्रित नहीं है, आश्रित नहीं है, इंडिपेंडेंट है, तो option number B is correct option. D वाला भी बोल रहा है डिपेंड करता है, सी वाला भी बोल रहा है डिपेंड करता है, तो option number B is the correct option. Clear है? बड़ा सिंपल सा था, अगर आपको फॉर्मूला याद है इसका तो आप आसानी से इसको देख लेंगे, और फॉर्मूले को थोड़ा सा ध्यान से अगर देख के जवाब देने की कोशिश करेंगे तो आसानी से इसका जवाब भी दे देंगे। अगला क्वेश्चन देखें बेटा, अगला क्वेश्चन है लॉजिक गेट के आधार पर choose the logic gate represented by following combination of logic gates. Logic gate का ये जो कॉम्बिनेशन दे रखा है, इससे पहचानना है कि इन तीनों को मिलाकर हमने कौन सा गेट बनाया है। तो वैसे तो आपको याद होना चाहिए कि ये एंड गेट है, लेकिन अगर नहीं भी याद है, है ना, अगर आपने क्लास में इसका प्रैक्टिस किया होगा ठीक से तो जरूर याद होगा, लेकिन नहीं भी याद है तो देखो ये not gate है, ए को ए बार बना देगा, बी को बी बार बना देगा, और सर ये नॉर गेट है, अगर ये और गेट होता तो दोनों को जोड़ देता, ए बार को और बी बार को जोड़ देता, क्योंकि और गेट है, लेकिन आगे एक नॉट लगाई नॉर गेट है तो दोनों को जोड़ के उनका बार भी लगा देगा। ये इसका बुलियन इक्वेशन है, बुलियन समीकरण निकालना आपको आता ही होगा, इसी तरह से निकालते हैं। लेकिन यहां आपने डी मॉर्गन की प्रमेय देखी होगी कि अगर इस बार को मैं दोनों को पर्सनली दे दूं तो ये प्लस जो है डॉट में कन्वर्ट हो जाएगा और ए के बार का बार ए ही होता है, बी के बार का बार बी ही होता है, और ये डॉट गुणा है, इसका मतलब सर ये एंड गेट है। तो option number C is the correct option. आपको वैसे ये आना ही चाहिए, आपने देखा ही होगा कि जब हम लोग सीखते हैं इसको कि और गेट और नॉर गेट, इन दोनों से तीनों गेट हम बना सकते हैं, तो ये यूनिवर्सल गेट कहलाते हैं। तो हम वही देख रहे थे कि सर नॉर गेट से और गेट से इस तरह के कॉम्बिनेशन आपने उस समय देखे होंगे, सीखे होंगे जब आप इस तरह का कैलकुलेशन कर रहे थे। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई बहुत टफ क्वेश्चन ही नहीं है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 27 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, पहले भी इसे कई एग्जाम्स में देखा जा चुका है, तो काफी फेमस क्वेश्चन है ये। अभी देखिए क्वेश्चन नंबर 27 है, ये ग्राफ पहचानने का बोल रहा है, बोल रहा है सर एक सेल है जिसका ईएमएफ, जिसका विद्युत वाहक बल ई है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस आंतरिक प्रतिरोध छोटा आर है, बाह्य प्रतिरोध कैपिटल आर है। आपको the plot of V versus R, V और आर का प्लॉट आपको बताना है। देखो अब वी और आर के लिए पहले आपको वी और आर का फॉर्मूला चाहिए बेटा। वी बराबर हम लोग लिखते हैं वी बराबर I R, सब लोग जानते होंगे, लेकिन इस फॉर्मूले में वी निकालने के लिए हम जब आई का इस्तेमाल करते हैं तो क्योंकि ये, ये आई सेल में दे रखा है जिसका विद्युत वाहक बल भी और आंतरिक प्रतिरोध भी है, तो हम इसे लिखेंगे E upon R plus R, into में कैपिटल आर भी है। अब अगर मैं यहां से नीचे से आर को कॉमन निकाल लूं, देखो ध्यान से, मैं आर को कॉमन निकाल रहा हूं बेटा, आर को जैसे ही कॉमन निकाला मैंने तो यहां तो वन आ गया, यहां आ जाएगा आर अपॉन are और इनटू में ऑलरेडी एक आर दे रखा है, इसीलिए कॉमन निकाला है ताकि आर से आर कट जाए और हमारे पास फॉर्मूला आ जाए वी का कि V is equal to E upon one plus R by R. ये हो गया सर V का फॉर्मूला। अब ग्राफ कैसे पहचाने सर, तो इसमें लिमिट पुट करके हम देख लेते हैं कि सर अगर हम आर को जीरो रख दें अगर हम यहां से r को जीरो रख दें तो v की वैल्यू कितनी आएगी, ये चेक कर लेते हैं। तो देखो r अगर यहां जीरो रख दिया, कैपिटल R को अगर मैंने जीरो रख दिया, यानी जब x axis की वैल्यू यहां थी तो ये v की वैल्यू कहां थी, ये v यहां था, यहां था, यहां तक किस जगह था। तो हम यहां पे पुट करके देख रहे हैं सर, r को जीरो रखा तो किसी के भी अपॉन में r मतलब इनफाइनाइट, ये इनफाइनाइट आ गया सर, e के बटे में इनफाइनाइट आ गया, तो किसी भी के भी बटे में इनफाइनाइट मतलब जीरो, क्योंकि अनंत का उल्टा जीरो होता है, तो v की वैल्यू भी देखो यहां पर जीरो हमको मिल रही है। मतलब सर अगर आप यहां पे जाएंगे तो r की वैल्यू भी जीरो थी, r की वैल्यू जब जीरो थी, e की वैल्यू भी उस समय जीरो थी, ठीक है। तो देखो ध्यान से आगे देखें हम, दूसरा केस अगर मैं r को अनंत पे चेक कर लेता हूं, अनंत पे चेक कर लेता हूं तो v की वैल्यू कितनी आएगी, r को अनंत रख दिया सर, किसी के बटे में अनंत मतलब जीरो, तो एक प्लस जीरो एक, यानी v और e बराबर हो जाएंगे। तो v और e दोनों कैसे होंगे सर, बराबर, दोनों वैल्यूज हम लोग यहाँ पे पुट करके देख चुके हैं। तो r जब जीरो था तो v भी जीरो था। अगर इसका ग्राफ देखें हम, एक तरफ r ले लें, एक तरफ हम v ले लें, और v के ही एक मान को, इस मान को मैं e बोल देता हूं। तो देखो जब r zero था तब e भी जीरो था, और जब r अनंत हो गया यानी बिल्कुल बहुत फाइनल पे, तब v की वैल्यू e को टच कर रही है, v e के बराबर हो रहा है, मतलब ये डायरेक्ट यहीं आके कट नहीं कर रहा है, इसको अनंत पे कट करेगा। इस तरह से इसके पैरेलल हो जाएगा, और क्योंकि समांतर रेखाएं अनंत पर मिलती है, पैरेलल लाइंस जो है वो इनफाइनाइट पे जाके मिलती है, ठीक है। चलिए आगे देखें हम लोग, ये ग्राफ आपको पहचानने में आई गया होगा, option number C is the correct option. आगे देखें सवाल नंबर 28 है, what is the approximate earth dipole moment if the earth's magnetic field at the equator is approximately 0.5 gauss and diameter is equal to 15 into ten raised to power 6 meter। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। अर्थ का डायपोल मोमेंट पूछा है इसने, द्विध्रुव आघूर्ण, पृथ्वी का द्विध्रुव आघूर्ण अगर भूमध्य रेखा पर इक्वेटर पे इसने मान दे रखा है, तो देखो अगर आपने देखा भी होगा पृथ्वी को, तो पृथ्वी में हम लोग चुंबक को कुछ इस तरह से रखते हैं, एक मैग्नेट को, इमेजिनरी मैग्नेट को इस तरह से रखते हैं, और भूमध्य रेखा यहां कहीं है, तो इसकी सर निरक्षीय स्थिति में है ये, तो निरक्षीय स्थिति का हम लोग फॉर्मूला लगा देंगे सीधे सीधे।
जो निरक्षीय स्थिति है, तो निरक्षीय स्थिति का फॉर्मूला सर बीई बराबर क्या होता है, के एम आर थ्री। बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, कई बार हम लोग इसको लगा चुके हैं, आपने क्लास में भी कई बार प्रैक्टिस किया ही होगा इसको। सारी वैल्यूज हम लोगों को सर एम की वैल्यू चाहिए, बाकी सब दे रखा है। क्या क्या दे रखा है सर, विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र सॉरी हमको देके रखा है B is equal to zero point five gauss, और एक गॉस बराबर होता है दस की घात माइनस चार टेस्ला। तो सर इसको टेस्ला में बदल दिया, एमकेएस में बदल दिया। हमको डायमीटर दे रखा है लेकिन हमको रेडियस चाहिए, आर का मान चाहिए, तो आर का मान कितना होगा सर, पंद्रह बटे दो हो जाएगा, दस की घात छह मीटर इतना दे रखा है। और आर के बाद हमको सर के का मान भी पता ही है, मतलब हमको सिर्फ एम निकालना है, के की वैल्यू भी आप लोग जानते ही हैं। के की वैल्यू कितनी है, तो के की वैल्यू है दस की घात माइनस सात। अब आपको करना क्या है, सिर्फ एम का फॉर्मूला लगाना है। कैसे निकलेगा सर, तो आर को इधर पहुंचा देंगे हम, इधर एम अकेला रह जाएगा, आर इधर चला जाएगा, तो बनेगा sir B E R cube upon में के। ये मान रख देते हैं सर, एम बराबर बीई है जो 0.5, जिसको वन बाई टू भी लिख दूं मैं तो ज्यादा अच्छा है। ये जो 0.5 है इसको लिख देते हैं one by two into ten raise to power minus four tesla. ठीक है, तो यहां पे लिख दिया सर मैंने, या तो अपने को 5 कटने जैसा दिखाई दे रहा है क्या, तो 5 भी इसको रहने देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको अपन ऐसे और रख लें, डेसिमल शिफ्ट करके रख देते हैं, डेसिमल यहां कर देते हैं, पावर और कम हो जाएगी, तो ये बन जाएगा सर कितना, 5 into ten raise to power minus five tesla. तो डेसिमल की भी कहानी हमने कंप्लीट करी। तो हम देख देते हैं सर क्या है, B E R cube upon K. तो बीई की वैल्यू है 5 into ten raise to power minus five. देखिए ध्यान से, 5 into ten raise to power minus five, और आर क्या है, आर है सर पंद्रह बटे दो, पंद्रह बटे दो दस की घात छह। तो यहां रख देते सर पंद्रह बटे दो इंटू पंद्रह बटे दो इंटू पंद्रह बटे दो इंटू दस की घात छह का क्यूब है, तो दस की घात अठारह आ जाएगा, छह बारह अठारह। अपॉन में हम के रख देते हैं यानी दस की घात माइनस सात। बहुत कठिन कैलकुलेशन नहीं है बेटा, बहुत आसान कैलकुलेशन है। आप देखें किसको आप कैंसिल आउट कर सकते हो वो अपन लोग देख लेंगे। तो देखो पहला काम तो मैं ये कर देता हूं, लगभग लगभग दो इंटू दो इंटू दो सोलह होता है, सोलह से इसको अगर सोलह मान लूं मैं तो दो बार ये कट जाएगा। हालांकि इसमें एक छोटा सा अप्रोक्सीमेशन है, ये संख्या थोड़ी छोटी है, मैंने इसको बड़ा मान लिया है, 1.9 टाइम कटेगा, पर मैंने इसको अप्रोक्सीमेटली दो ले लिया है।
ठीक है, दो ले लिया मतलब सर थोड़ा बड़ा ले लिया, आंसर जो आएगा मेरा थोड़ा बड़ा आएगा, ऑप्शन में जो आंसर होगा वो थोड़ा सा छोटा होगा, हमारा आंसर एक्चुअल आंसर से थोड़ा बड़ा आने वाला है। अच्छा सर अब क्या, तो देखो ये भी तुमको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि सर ये दो इंटू पांच जो है ये दस बनने वाला है, तो क्या क्या बचेगा अपने पास, देखो एम निकालने के लिए, अच्छा दस की घात पांच, इस पांच से कटेगा तो माइनस दो बचेगा हमारे पास। तो देखो अब क्या क्या बचा है वो लिख देता हूं, पांच इंटू दो तो हो गया सर दस, ये सब कट चुका है, यहां बचा है पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू दस की घात अट्ठारह और बटे में है सर दस की घात माइनस दो। अच्छा दस की घात माइनस दो अगर ऊपर जाएगा तो प्लस दो होगा, तो ये बीस जीरो हो जाएंगे, एक जीरो ये इक्कीस जीरो हो गए। तो सर मेरे पास क्या है, पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू इक्कीस जीरो, दस की घात इक्कीस, और पंद्रह पंद्रह होता है सर दो सौ पच्चीस इंटू दस की घात इक्कीस। अब आपको आना क्या चाहिए बेटा, डेसिमल शिफ्ट करना आना चाहिए। डेसिमल यहाँ है एक, दो डिजिट पीछे, दो डिजिट पावर आगे, यानी प्लस टू कर दोगे तो इसको लिखा जा सकता है two point two five into ten raise to power twenty three, लगभग लगभग दो इंटू दस की घात तेईस, दो दशमलव दो पांच से आंसर छोटा आएगा क्योंकि मैंने अप्रोक्सीमेटली सॉल्व किया था। तो दस की घात तेईस वाला दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पर option number C will be the correct option. दस की घात तेईस ऊपर तो दोनों में है ही नहीं, इन दोनों में है लेकिन ये एक के आसपास आ रहा है, तो option number C will be the correct option. आगे देखें हम, क्वेश्चन नंबर 29 है, in Bohr's atomic model the radius of first orbit is R naught. Bohr का जो एटॉमिक मॉडल है उसमें पहली जो त्रिज्या दे रखी है, फर्स्ट ऑर्बिट की जो रेडियस दे रखी है उसको कहा गया है are not. तो the radius of third orbit will be, तीसरी ऑर्बिट का रेडियस कितना होगा? तो देखो आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पे कि जो रेडियस ऑफ एंथ ऑर्बिट का फॉर्मूला, एनवे कक्षा की जो त्रिज्या है उसको निकालने का सूत्र हमको दिया हुआ था are not और एन स्क्वायर बटे जेड, ये सूत्र है। अच्छा, बोहर ने जो परमाणु मॉडल दिया था हाइड्रोजन के लिए दिया था, इसको हम लोग लगा सकते हैं दूसरी जगह ऑब्वियसली, पर यहां जो जेड है इसका मान एक रखेंगे क्योंकि ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के कारण जेड की जगह एक रखेंगे, और क्योंकि हमको तीसरी कक्षा के बारे में पूछा है तो एन का मान हम लोग तीन रख देंगे। ये कक्षा है, ऑर्बिट है, ठीक है। तो हम लोग वैल्यूज को पुटअप कर देते हैं, आर एन बराबर are not three का स्क्वायर अपॉन वन, यानी ये क्लियरली दिखाई दे रहा है नाइन are not रहेगा। Option number B will be the correct option. ठीक है, चलिए <clears throat> सबको क्लियरली समझ में आ रहा होगा। अगला सवाल देखें, क्वेश्चन नंबर थर्टी।
अब magnet suspended freely at the equator will set itself to the surface of earth. एक भूमध्य रेखा पर एक चुंबक को स्वतंत्र रूप से लटका दो तो वह खुद को पृथ्वी की सतह के बताओ समांतर करता है या लंबवत करता है। तो इसका भी आपने बेटा डायग्राम देखा होगा जरूर। हम मैग्नेटिज्म एंड मैटर यानी पदार्थ और चुंबकत्व के बारे में बात करते हैं तो आपने डेफिनेटली देखा होगा। मान लो ये चुंबक रखा हुआ है और ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है अर्थ के अंदर कहीं पे, और हम यहाँ पे एक चुंबक को रख देते हैं तो उस चुंबक का नॉर्थ पोल इस साउथ से अट्रैक्ट होगा और साउथ दूसरी तरफ होगा। देखो इस तरह का डायग्राम होगा। अच्छा, ये जैसे जैसे ये इसको रिपेल करेगा तो ये इस तरह से जाएगा, ये साउथ वाला पार्ट देखो इस तरह से इधर हो गया, तो बीच में कहीं इसकी सिचुएशन ऐसी होगी, साउथ इधर होगा, नॉर्थ इधर होगा, और धीरे से आके ये वापस यहाँ पे ऐसा होने वाला है। डायग्राम भी डेफिनेटली आपने देखा ही होगा अगर आपने अर्थ्स मैग्नेटिज्म यानी पृथ्वी के चुंबकत्व को पढ़ा है तो डेफिनेटली आपने ये देखा ही होगा। सर ये साउथ बढ़ते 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 साउथ यहां और नॉर्थ यहां ऐसा आ गया। अगर आप दोनों जगह इसको देखो कि जब सर ये ध्रुव पे था तो ये 90 डिग्री का कोण बना रहा था चुंबक, और जब ये भूमध्य पे था तो ये समांतर हो गया था। तो सर भूमध्य पे यानी इक्वेटर पे तो वो समांतर हो जाता है, और पहले किसका पूछा है सर? इक्वेटर का ही पूछा है, तो इक्वेटर पे तो समांतर हो जाता है, पैरेलल हो जाता है, पैरेलल होगा मतलब सर ये दोनों तो गलत हो गए, इन दोनों में से ही कोई हो सकता है। और ध्रुव पे क्या होगा सर, पोल पे क्या होगा, तो वहां पे वर्टिकल हो जाएगा। तो parallel and vertical option number C is the correct option. Clear है? आगे देखिए सर क्वेश्चन नंबर 30 के बाद क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं। बड़ा ही अगेन बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्या है सर 31 में? If a match box of size 5 centimetre, 4 centimetre, 1 centimetre, हमारे पास एक मैच बॉक्स है, एक माचिस की डिब्बी है, it is filled with nuclear matter, और माचिस की डिब्बी के अंदर न्यूक्लियर मटेरियल रखा हुआ है sir. What will be its expected mass, उसका मास कितना होगा if the density of nuclear matter is approximately, यानी हमको सर जो नाभिकीय पदार्थ है उसका घनत्व देके रखा हुआ है, घनत्व कितना दे रखा है सर, घनत्व को डेंसिटी बोलते हैं, डी से दर्शाते हैं, दे रखा है 2.3 इंटू दस की घात सत्रह किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और सर हमसे पूछा क्या है, द्रव्यमान, अच्छा, द्रव्यमान हमसे पूछा है, अप्रोक्सीमेटली इसका द्रव्यमान कितना है, और सर आयतन दे रखा है, देखो लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, आयतन भी लगा देते हैं सर। लंबाई यानी पांच सेंटीमीटर, सेंटी को दस की घात माइनस दो, चार सेंटीमीटर दस की घात माइनस दो, एक सेंटीमीटर दस की घात माइनस दो, मतलब आयतन देखा जाए तो पांच चौक बीस तो ये हो गया, और दस की घात माइनस छह यानी दो इंटू दस की घात माइनस पांच मीटर क्यूब। अब देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर डेटा भी आपने निकाल लिया तो इसने क्या बोला है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, या द्रव्यमान बराबर घनत्व इंटू आयतन। घनत्व दे रखा है सर 2.3 दस की घात सत्रह, और आयतन दे रखा है सर टू इंटू दस की घात माइनस पांच। अब सर दो का गुणा अगर हम दो दशमलव तीन में कर देंगे तो ये तो आ जाएगा फोर पॉइंट सिक्स इंटू दस की घात हो जाएगी बारह, तो फोर पॉइंट सिक्स इंटू दस की घात बारह, लेकिन क्या सभी एमकेएस में लिया है तो ये भी एमकेएस में होगा, तो ग्राम वाला, माइक्रोग्राम वाला, मिलीग्राम वाला सारे गलत है। फोर पॉइंट सिक्स इंटू दस की घात बारह kilogram, it will be the correct option. Clear है? चलिए आगे देखें, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, the force between two electric charges is expressed by the equation, यानी दो आवेशों के बीच में लगने वाला बल इस समीकरण से दिया जाता है। Which of the following statement is correct, इनमें से कौन से वो स्टेटमेंट है जो सही है? तो बहुत आराम से हम इसका जवाब दे सकते हैं बेटा, ध्यान से अपन इसको देखें तो पहला दे रखा है सर कि इस समीकरण में जो है ये बिंदु आवेशों के लिए सही है, तो बिल्कुल सही बात है, ये पॉइंट चार्ज के लिए ही सही है। कि इसमें बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है जो कि गलत है, कि कुलाम का कांस्टेंट है। R is the radius of sphere on which the two charges are placed, तो सर आर जो है गोलों की त्रिज्या नहीं है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी है। The equation can only be applied to uniform electric field, केवल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में लगाया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, इसको कहीं भी हम लोग लगा सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी भी गलत है, option number A is the correct option. ठीक है, चलिए बेटा अगला क्वेश्चन देखें हम, question number thirty three, which of the following statement is not true when the two capacitors charged to different potential are connected in parallel by a conducting wire. हम लोगों ने क्या किया है सर कि दो कैपेसिटर को जिनकी कैपेसिटी अलग-अलग है, दो संधारित्र जिनकी धारिताएं अलग-अलग है और जिनको अलग-अलग विभवांतर तक हमने आवेशित करके रखा है, उनको एक तार से जोड़ दिया।
तो क्या होगा, सम एनर्जी is lost, कुछ ऊर्जा लुप्त होती है, बिल्कुल सही है सर, हम जानते भी हैं, एनर्जी लॉस पूछा भी जाता है कि कितना एनर्जी का लॉस हुआ, ठीक है। दूसरा देखें, the charge lost by one is equal to charge gained by other. कोई एक जितना आवेश देने वाला है दूसरा उतना आवेश लेने वाला है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बात है सर, ठीक है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बात है, क्योंकि आवेश जो है संरक्षित रहता है। थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको कहा था ये, both the capacitors acquire common potential, तो आपको ये टॉपिक याद ही होगा, इस टॉपिक का नाम ही कॉमन पोटेंशियल यानी सम विभव, समान विभव, यानी हम लोग बोलते हैं उभयनिष्ठ विभव इसको, तो ये उभयनिष्ठ विभव है, टॉपिक का नाम ही उभयनिष्ठ विभव है। तो सर ये उभयनिष्ठ विभव यानी दोनों का विभव बराबर होना, ये भी सही है सर, लेकिन the potential lost by one is equal to potential gained by the other, एक जितना विभव दे रहा है दूसरा उतना विभव लेगा, ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि पोटेंशियल संरक्षित नहीं रहता, कंजर्व नहीं रहता। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो गलत है, और इसीलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि हमको बताना ही है कि not true, इनमें से कौन है जो गलत लिखा है, कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो गलत है, यानी हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। आगे देखिए question number 34, which of the following spectral line is found in the visible region. तो सबसे पहले ही हम सर बामर सीरीज को पढ़ते हैं क्योंकि वही हमको दिखाई देती है, तो बामर सीरीज जो है वो विजिबल रीजन में आती है। लाइमन सीरीज किसमें आती है? तो सर हम लोग पढ़ते हैं आईआर में ऊपर के तीनों आते हैं और यूवी में लाइमन आता है, यूवी विजिबल आईआर। लाइमन श्रेणी जो है यूवी क्षेत्र में आती है, बामर श्रेणी दृश्य प्रकाश में आती है, और इसके बाद की श्रेणियाँ अवरक्त प्रकाश में यानी अवरक्त प्रकाश क्षेत्र में आती है, आईआर इंफ्रारेड जो रीजन होता है उसमें आती है। तो क्वेश्चन नंबर 34 थियोरेटिकल क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 35 जो है बेटा, in the potentiometer circuit the balanced point is at X. X पे बैलेंस पॉइंट है सर, यहां पे इस चित्र पर ही आधारित प्रश्न है। The balance point will be shifted towards B, है ना, जो बैलेंस पॉइंट है ये पॉइंट ये बी की तरफ शिफ्ट होगा, कब कब? तो सर सबसे पहला बोल रहा है ये कि हम लोग रेजिस्टेंस आर इंक्रीज कर दे, इस आर को बदल दे। तो हम जानते हैं सर कि ये रेजिस्टेंस अगर आप बढ़ाओगे तो ये इसको आगे ही लेकर के जाएगा।
ठीक है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, ये विभव मापी चैप्टर का है, पोटेंशियोमीटर जो टॉपिक है करंट इलेक्ट्रिसिटी का, उसी का टॉपिक है और बड़ा थ्योरेटिकल, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर यहाँ सीरीज में कोई रेजिस्टेंस होता तो वो इसको अफेक्ट नहीं करता, लेकिन यहाँ पैरेलल में है और इसको समांतर में ये जो प्रतिरोध हमने यहाँ लगा रखा है एस, अगर आप इसको बढ़ाओगे तो ये इसको इधर पीछे खींचेगा। तो सेकंड देखिए, रेजिस्टेंस एज इन इंक्रीज्ड, अगर हम एस को इंक्रीज करें, पर ये गलत है सर, एस को इंक्रीज करोगे तो ये पीछे शिफ्ट होगा, जो कि गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी तो है इनकरेक्ट। ऑप्शन नंबर सी है cell P is replaced by another cell EMF whose EMF is lower than Q. Q से कम ईएमएफ के लिए सर हमको लेंथ भी कम ही मिलेगी, मतलब ये इधर ही शिफ्ट होगा, तो ये भी ऑप्शन नंबर सी भी गलत है। क्वेश्चन नंबर डी है polarity of Q is reverse. अगर मैं इसकी पोलैरिटी बदल दूं, इधर माइनस वाला ले इधर प्लस वाला, तो ये पोटेंशियोमीटर जो है बैलेंसिंग लेंथ देगा ही नहीं, तो ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। तो आंसर है option number A only, A will be the correct option. Clear है? चलिए, सिंपल क्वेश्चन था बेटा। क्वेश्चन नंबर 36 देखें हम, energy of a photon corresponding to wavelength 600 nanometre. 600 nanometre wavelength का हमारे पास एक फोटोन था सर, वेवलेंथ लिख देता हूं मैं इसकी 600 नैनोमीटर, और उसकी जो एनर्जी थी वो कितनी थी सर? एनर्जी थी 2.08 electron volt. The energy of a photon of wavelength 400 nanometre. तो अगर कोई फोटोन है जिसका वेवलेंथ 400 नैनोमीटर है तो उसका एनर्जी कितना होगा? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोगों को सबको पता होगा एक formula, E is equal to 12400 divided by lambda. याद होगा यहाँ पे E इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होना चाहिए और लैम्डा एंगस्ट्रॉन में। अगर आपने लैम्डा को एंगस्ट्रॉन में ले लिया तो जो आपका एनर्जी है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगा। तो बड़ा ही सिंपल है बेटा, आप देखें कि E और लैम्डा, E और लैम्डा दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल हैं, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी कर दें कि E, E जिसका मान इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है और लैम्डा जिसका मान एंगस्ट्रॉन में है, तो उसकी वैल्यू आएगी 12400। अच्छा सर, अगर ये नैनोमीटर में होगा तो ये 1240 हो जाएगा, 1240, लेकिन होगा तब भी कांस्टेंट। मतलब सर ई और लैम्डा का जो मान है इनका गुणनफल हमेशा नियत आता है, तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आपको कुछ नहीं करना, lambda one E one lambda two E two, तो sir E E one into lambda one बराबर E two into lambda two लगाएं और क्वेश्चन को सॉल्व करने। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है।
कि सर E1 की वैल्यू 2.08, लैम्डा की वैल्यू 600, E2 की वैल्यू हमको निकालना है और लैम्डा की वैल्यू है 400। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको दो जीरो से दो जीरो काट दें, चार को अपॉन में ले आए, तो सर चार को जैसे ही अपॉन में लाओगे तो ये छह बटे चार यानी दो दशमलव जीरो आठ इंटू ये हो गया तीन बटे दो ई टू की वैल्यू। अच्छा सर दो का मैंने इससे भाग दे दिया तो एक दशमलव जीरो चार आ गया और इसका गुणा करूंगा तो तीन दशमलव बारह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ऐसा कोई ऑप्शन है? Option number B is the correct option. Clear है? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। तो देख रहे हैं आप लोग, कोई बहुत कठिन क्वेश्चन यहां पर नहीं है, थियोरेटिकल है, कॉन्सेप्चुअल है। अगर आप कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ चुके हैं और थ्योरी भी आपने अच्छे से पढ़ के रखी है तो बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं है, कैलकुलेशन है भी तो बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, ठीक है। During the PN junction formation, जब पीएन जंक्शन बनता है, when an electron diffuses from N region to P region। अब देखो ध्यान से समझेंगे इसको, हम लोग इसको P region, इसको N region मान लेते हैं। और अगर इलेक्ट्रॉन N region में बेटा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और P region में होल्स होते हैं, इतना हम लोग जानते हैं। अब ये भाई साहब बोल रहे हैं कि एक इलेक्ट्रॉन है सर, N से P की तरफ जा रहा है, मतलब ये नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और ये पॉजिटिव से जुड़ा हुआ है, मतलब फॉरवर्ड बायस में है ये, एफबी यानी फॉरवर्ड बायस, अग्र अभिनति, अग्र अभिनति में है ये। अच्छा, जब अग्र अभिनति में ये होगा तो क्या पूछ क्या रहा है ये, किस साइड एन क्षेत्र में ग्राही होंगे, मतलब विसरित होता है तो पीछे क्या छोड़ के जाता है, मतलब जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहां से यहां गया तो पीछे कौन है, क्या पीछे खाली जगह आ गई क्या, ये वो पूछना चाह रहा है कि क्या होल आ गया क्या इलेक्ट्रॉन के जाने से यहां पर। तो ऐसा नहीं है, बैटरी का काम ही है पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड करना ताकि इलेक्ट्रॉन का सर्कुलेशन यहां चलता रहे, करंट यहां पर पास होता रहे, ठीक है। तो जैसे ही एन क्षेत्र से पी क्षेत्र की ओर इलेक्ट्रॉन जाता है तो बैटरी यहां पे फिर इलेक्ट्रॉन्स दे देती है, यानी ऋणावेशित आयन दे देती है, जो इलेक्ट्रॉन को हम लोग दान करते हैं, जिसको हम बोलते हैं। तो एन क्षेत्र में आयनिक दाता है, ठीक है, ionised donor on N side, N side में वो डोनर छोड़ के जाता है, ठीक है। यहां पे ये पी साइड पे डोनर नहीं छोड़ता, एन साइड पे छोड़ता है, पी साइड तो वो एक्सेप्टर आ रहा है, ठीक है। और एन साइड पे एक्सेप्टर आ रहा है क्या, ग्राही आ रहा है क्या, ये भी गलत है, होल आ ही नहीं रहा यहाँ। इलेक्ट्रॉन का सप्लाई बैटरी ने बना करके रखा है, तो option number B will be the correct option. आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। Which of the following circuit can not be used to measure the resistance of resistor R, है ना, कौन है जिसका हम उपयोग नहीं कर सकते, मतलब हमको एक ऐसा परिपथ बताना है जो कि गलत बना हुआ हो, ठीक है। तो कौन सा इन चारों परिपथ में से ऐसा है जो यूज नहीं कर सकते, मतलब जो गलत बना हुआ है। तो सर देखो यहां वोल्ट मीटर पैरेलल में है, अमीटर सीरीज में है, बिल्कुल सही है। यहां अमीटर सीरीज में है, वोल्ट मीटर पैरेलल में है, ये भी सही है। यहां देखो वोल्ट मीटर सीरीज में, ये गलत है। और यहां पे अमीटर सीरीज में है सर, वोल्ट मीटर पैरेलल में है, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा आंसर होगा, option number B will be our answer. क्यों, क्यों होगा सर ऐसा? तो इसलिए होगा सर क्योंकि ऑप्शन नंबर बी में जो सर्किट बना है वो गलत है और यही हमको पता करना था, can not be used, प्रयोग नहीं किया जा सकता, तो बी वाला हम प्रयोग नहीं कर सकते। आगे देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर 39, जेनर डायोड का अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और लगभग लगभग हर दूसरी एग्जाम में देखने को मिलता है, तो बहुत फेमस क्वेश्चन। ये क्या है sir? Zener diode is used as a regulator, voltage regulator की तरह हम इसको यूज करते हैं sir. Its breakdown voltage is 15 volt, 15 volt sir इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है, जेनर मतलब इसका भंजन वोल्टेज है। तो जेनर डायोड से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, केवल आपको ओम का नियम लगाने आना चाहिए। जैसे मैं आपसे बोल रहा हूं सर 25 वोल्ट का विभव हमने बैटरी को दिया और 15 का इसको ही मिल गया, तो इसके लिए कितना बचा? 10 वोल्ट, ऑब्वियसली 10 वोल्ट बचा है। तो हमको यह पता लगेगा सर यहां से धारा कितनी जा रही है, तो बना लेते हैं सर 10 वोल्ट के लिए V बराबर I R लगा रहा हूं मैं, V का मान सर 10 वोल्ट है, I का मान हमको निकालना है, R का मान है सर 500, तो 500 इधर बटे में आ जाएगा, तो I बराबर आ गया सर एक बटे पचास, या ऐसा बोल दूं मैं कि दो बटे सौ, या ऐसा बोल दूं सर बीस बटे एक हजार, और बीस बटे एक हजार मतलब बीस इंटू दस की घात माइनस तीन एम्पियर, यानी बीस मिली एम्पियर। अब इसको मिली एम्पियर में क्यों कन्वर्ट किया है ये आप सभी लोग जानते ही होंगे कि इस तरह के क्वेश्चन में करंट बहुत कम क्वांटिटी में आता है, छोटी क्वांटिटी में, तो मैंने इसको मिली एम्पियर में ही शुरू से लिखकर रखा है और ऑप्शन भी सारे मिली एम्पियर में ही हैं, तो आप ऑप्शन देख के भी डिसाइड कर सकते हैं कि करंट आपका मिली एम्पियर में चाहिए, पर इसको देख के आंसर मत लगा देना बीस बीस मिली एम्पियर, क्योंकि हमसे पूछा क्या है, डायोड से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है।
तो देखो ध्यान से, यहां से तो सर धारा कितनी मिल रही है, मैं इसको हटा रहा हूं यहां से, कितनी धारा यहां से जा रही, तो यहां से तो जा रही सर 20 मिली एम्पियर, पर मेरे को पता करना है कि यहां से कितनी जा रही। उसके लिए क्या करूं, उसके लिए मैं यहां से निकाल लेता हूं सर कि यहां से कितनी धारा जा रही पता लग जाएगा, तो बची हुई धारा यहां डायोड से जा रही होगी। मतलब कैसे निकालूं सर, तो इसका इसमें भी V is equal to I R लगा देता हूं, देखो ध्यान से, ठीक है, इसको ब्लू कलर से बना देता हूं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। V is equal to I R लगा रहा हूं मैं यहां पर। V कितना है सर, 15 वोल्ट, क्योंकि दोनों समांतर में लगे, पैरेलल में लगे, तो दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, तो यहां तो 15 वोल्ट ही आएगा। धारा कितनी है वो हमको निकालना है, और R कितना है तो सर 1000 ओम है, 1000 ओम, 1000 बटे में जाएगा 15 बटे 1000 या फिर 15 इंटू दस की घात माइनस तीन एम्पियर, यानी 15 मिली एम्पियर। तो सर 20 मिली एम्पियर धारा यहां से आई और यहां से 15 मिली एम्पियर जा रही है, तो डायोड से कितनी जा रही होगी, किसी को भी पता है sir 5 milli ampere is the correct option. लेकिन अगर आप जल्दबाजी में सॉल्व करते तो हो सकता है 20 मिली एम्पियर ही आप आंसर लगा के आ जाते, क्योंकि हम लोगों ने टोटल करंट निकाल लिया, हमको पता लगता है सर एम्पियर में ही आंसर है और हमारा आंसर 20 एम्पियर आ भी गया, 20 मिली एम्पियर। पर ये नहीं देखते, जल्दबाजी में बच्चे गलती करते हैं, यहाँ बहुत कॉमन मिस्टेक है वो कि हमसे पूछा है डायोड से कितनी जाएगी। तो अगर आपने क्लास में इसको अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा तो आप इसको क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको समय नहीं लगा होगा, काफी सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए sir, the magnitude of magnetic force on a current carrying conductor. Sir एक धारा रेखीय चालक पर लगने वाला बल F बराबर I L B sine theta, ये बहुत ही फेमस है, ये बल लगता है सर चालक पर, और आवेश पे कितना लगता है सर, F बराबर Q V B sine theta. ये मैग्नेटिज्म के बहुत ही फेमस फॉर्मूले हैं दोनों। किसी चार्ज पे कितना फोर्स लग रहा है तो Q V B sine theta, और चालक पर कंडक्टर पे कितना फोर्स लग रहा है तो I L B sine theta. तो यहां पूछा है हमसे सर धारा रेखीय चालक पर बल कितना लग रहा है, तो I L B sine theta will be the correct option. तो क्वेश्चन नंबर 40 बहुत सिंपल था। क्वेश्चन नंबर 41 हम देखते हैं, two coherent light beams of intensity I and four I. तो सर हमको दो प्रकाश की तीव्रताएं दे रखी है, एक दे रखी है आई और दूसरी दे रखी है फोर आई। इनका सुपर इंपोजिशन होता है या इनका अध्यारोपण होता है, the maximum and minimum possible intensity. तो देखो मैक्सिमम या मिनिमम अगर हमको निकालना होगा इंटेंसिटी का रिजल्टेंट, रिजल्टेंट भी नहीं कहा है इन्होंने, तो हम इनको अलग-अलग ही निकाल लेते हैं। मैक्सिमम कैसे निकालें, मिनिमम कैसे निकालें बता देता हूं। तो मैक्सिमम क्या होता है सर, तो root I one plus root I two का होल स्क्वायर। और मिनिमम कैसे निकाले सर, तो मिनिमम कैसे निकलता है sir, I minimum root I one minus root I two का होल स्क्वायर। ये मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी निकालने का फॉर्मूला है, बहुत ही फेमस फॉर्मूला है। अगर आप लोग वेव ऑप्टिक्स चालू करते हो तो सबसे पहले जो सवाल होते हैं जिनसे आपका पाला पड़ने वाला है थ्योरी के बाद, तो वो यही सवाल होते हैं इंटेंसिटी के। चलिए तो मान रख देते हैं हम यहां पर I max की अगर हम बात करें तो रूट I one की वैल्यू आई है, तो रूट आई प्लस रूट का फोर आई, तो देखो रूट का फोर तो बाहर हो जाएगा, रूट आई प्लस यहां पे कितना आ जाएगा टू रूट आई, इसका होल स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा सर थ्री रूट आई का होल स्क्वायर, मतलब सर थ्री का स्क्वायर नाइन और इसका आई रूट का स्क्वायर करोगे तो आई आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए और बी तो गलत है मैक्सिमम के लिए। मिनिमम के लिए सेम चीज है, रूट का आई माइनस रूट का फोर आई का होल स्क्वायर, रूट का आई माइनस टू रूट आई का होल स्क्वायर। अच्छा, एक रूट आई में से दो रूट आई जाएगा तो माइनस का रूट आई बचेगा, इसका होल स्क्वायर तो माइनस का स्क्वायर प्लस और रूट आई का स्क्वायर आई, तो आंसर आएगा नाइन आई और आई। तो option number C is the correct option. अब क्योंकि यहाँ पे थ्री आई आ गया इसलिए गलत हो गया। तो देख रहे हैं आप लोग, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कोई बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। आपने बेसिक बेसिक क्वेश्चन भी अगर लगाए होंगे अपने नोट्स के तो आप बहुत आसानी से इस पेपर को सॉल्व कर लेंगे। ये क्वेश्चन देखिए, which of the following spherical lens does not exhibit dispersion. तो सर इनमें से कौन है जो डिस्पर्जन नहीं बताता, यानी कि परिक्षेपण नहीं दर्शाता, कौन है ऐसा? तो सर ऐसे परिक्षेपण नहीं दर्शाने वाले, उसके लिए सबसे जरूरी तो यह है कि अगर ये कंडीशन हमको कहीं मिल जाए कि पहला जितना फैला रहा हो दूसरा उतना समेट रहा हो, एक जितना प्रकाश को बिखेरेगा दूसरा उतना प्रकाश को समेट देगा, मतलब एक का डिस्पर्जन दूसरे के डिस्पर्जन के बराबर होना चाहिए, लेकिन उनकी दिशा विपरीत होनी चाहिए। ठीक है, मतलब एक जितना वर्ण विक्षेपण करता है पॉजिटिव, दूसरा उतना नेगेटिव करता है, तो ही ऐसा हो सकता है कि जो कुल थीटा हम लोग निकालेंगे वो आ जाएगा theta one plus theta two बराबर जीरो। तो इसके लिए देखो ये तो दोनों सतह हैं क्योंकि समतल है तो ये प्रकाश को ना तो फैलाएंगे ना ही मिलाएंगे, ये दोनों आंसर हो सकते हैं। लेकिन देखो ये एक प्रकाश को फैलाएगा, दूसरा मिलाएगा, लेकिन दोनों की त्रिज्याएं अलग-अलग है, तो ये बराबर फैलाएंगे नहीं, जितना फैलाएंगे उतना ही मिला दे ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन ऑप्शन नंबर सी ही एकमात्र ऐसा ऑप्शन है, क्योंकि इनकी त्रिज्याएं भी बराबर है, तो जितना एक फैलाएगा प्रकाश को, डिस्पर्स करेगा, उतना ही दूसरा प्रकाश को मिला देगा, यानी सातों रंगों को वापस मिला देगा। तो उसके लिए जरूरी है कि दोनों सरफेस बिल्कुल एक जैसी हो, बट दोनों का नेचर अलग हो। ठीक है, तो option number C is the correct option. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। A transformer has efficiency of 80%, 80% efficiency है, ईटा की वैल्यू 80% है, यानी 0.8 भी हम इसको लिख सकते हैं। It works at 3 kilo watt. 3 kilo का मतलब होता है सर 1000, तो 3000 वॉट के पावर पे ये काम करती है, P1 है, एंड 120 वोल्ट, V1 भी दे रखा है, 120 वोल्ट का हमको पोटेंशियल भी दे रखा है, विभव भी दे रखा है। सेकेंडरी वोल्टेज जो है V2 ये 240 है, 240 volt. What will be the secondary current, आपसे I2 पूछा गया है। तो अब आप कैसे निकालेंगे सर? तो अगर ये 100% आइडियल होता तो हम R का फॉर्मूला लगा देते, यानी ट्रांसफार्मर रेशियो, लेकिन क्योंकि ये 100% एफिशिएंसी इसकी नहीं है तो हम एफिशिएंसी का फॉर्मूला लगाकर ही इसको सॉल्व करेंगे। Eta is equal to output upon input. अब क्योंकि हमने इसको डेसिमल में ले लिया है, परसेंट में नहीं लिया है, इसलिए अपन 100 नहीं ले रहे। अच्छा सर, आउटपुट आपको दे रखा है क्या? आउटपुट मतलब P2 जो कि दे ही नहीं रखा। इनपुट मेरे पास है 3000 का, तो ईटा लिख दिया सर मैंने 0.8। आउटपुट यानी P2 जो है इसको लिख सकता हूं मैं V2 I2, P is equal to VI होता है, और इनपुट पावर है 3000। ठीक है, अब देखो यहां पे और कौन कौन सी वैल्यूज है, 3000 को तो इधर ले आता हूं मैं, 3000 into zero point eight is equal to V two की वैल्यू है 240 और आई टू हम लोगों को चाहिए। अब देखो जो जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कैंसिल आउट करते हैं, डेसिमल हटाते हैं, जीरो आएगा, एक जीरो से एक जीरो, इधर वाले जीरो से इधर वाला जीरो, बचेगा क्या? तो पहले हम देख लेते हैं, इधर बचा है सर 30, इधर बचा है 8, और ये 24 इधर अगर बटे में आ जाएगा, 8 16 24 तीन बार, ये 8 16 24 तीन बार में चला जाएगा, आठ से तीन बार में, आठ से एक बार में तीस बटे दस, तीस बटे तीन मतलब दस ampere will be the correct option. दस एम्पियर हमारा आंसर हो जाएगा। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। आपने ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन भी मतलब पॉसिबल ही नहीं है कि आपने ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन क्लास में नहीं किए हों, आप कहीं भी पढ़े होंगे, लेकिन ट्रांसफार्मर के इस तरह के क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिले होंगे, ठीक है। और वैसे ही क्वेश्चन था, कोई टफ क्वेश्चन नहीं, कोई नया क्वेश्चन नहीं। मतलब अभी तक जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने यहां सॉल्व किए हैं, सारे क्वेश्चन हम लोग क्लास में पढ़ चुके हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 के बाद क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। The half life of a radioactive substance is 10 days. एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का जो हाफ लाइफ है बेटा वो कितना दे रखा है, वो दे रखा है 10 डेज, 10 दिन का अर्धायु काल दे रखा है। इसको how many days will it take, कितने दिन लगेंगे ये अपने से पूछा है, तो स्मॉल टी पूछा है। To disintegrate of its initial value, तीन बटे चार गुना डिसइंटीग्रेट होने में कितना समय लगेगा। अगर सर मान लो स्टार्टिंग में ये था एन ओ, एन नॉट था, और इसमें से ये three by four N naught disintegrate हो गया, यानी विघटित हो गया, तो बचा कितना सर, फोर माइनस थ्री मतलब एन नॉट बाय फोर बच गया। तो जो एन हम लोग निकालते हैं वो ऐसे ही तो निकालते हैं, एन कैसे निकलेगा, कितना बच गया है उसको एन बोलते हैं। फॉर्मूला भी आप लोगों ने डेफिनेटली देख के रखा होगा, एन इज इक्वल टू होता है एन नॉट की पावर टू की पावर एन, यहां से स्मॉल एन आता है, कैपिटल एन है, बचे हुआ पदार्थ हमारे पास कितना है, बचा हुआ पदार्थ, तो ये sir N naught by four, ये लिखा है एन नॉट अपॉन टू की पावर एन। अगर यहां देखो एन नॉट से एन नॉट कट जाता है, ये बचता है टू की power n is equal to four, मतलब सर टू की power two is equal to two की पावर एन, मतलब एन is equal to two, और एन is equal to two हो गया तो समय निकालना बहुत सिंपल है। ये भी कोई नया क्वेश्चन नहीं है बेटा, ये भी सबसे सिंपल क्वेश्चन जो होता है अर्धायु काल का, वो यही क्वेश्चन है। डेफिनेटली आपने जब भी इस चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको डेफिनेटली ये क्वेश्चन देखने को मिला होगा कि अर्धायु काल और समय, इन दोनों का रिलेशन क्या होता है। तो sir T is equal to N into T half, कितने अर्धायु काल हो गए हैं वो हमको मिल गया, अर्धायु काल का मान मिल गया, तो टोटल कितना समय हुआ ये क्यों नहीं मिलेगा। सबसे बेसिक टाइप का क्वेश्चन है, तो टोटल टाइम निकालना है सर, एन की वैल्यू दो दे रखी है, हाफ लाइफ मेरे को दस दिन दे रखा है, तो टोटल बीस दिन का समय लगा है सर इसको कितना होने में? Three by four integrate हो, three by four sir disintegrate होने में, यानी विघटित होने में। तो यह आ गया सर 20 दिन, 20 days. Option number C is the correct option. आगे बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। A boat is moving due east in a region where Earth's magnetic field is, Earth का मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है सर, एक नाव है ऐसी जगह जा रही है जहां अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है पांच इंटू दस की घात माइनस पांच न्यूटन पर एम्पियर मीटर, यानी एम के सिस्टम में दे रखा है। Due to north direction the boat carries a vertical aerial 2 metre long, 2 metre लंबाई का एक एरियल है। ये भी आपने क्वेश्चन देखा होगा, फेमस क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है। If the speed of boat is 1.5, इसकी वेलोसिटी दे रखी है, स्पीड दे रखी है बोट की 1.5 मीटर पर सेकेंड, आप चाहें तो 3/2 मीटर पर सेकेंड भी इसको ले सकते हैं। The magnitude of induced EMF, आप देखो तो ईएमआई वाला चैप्टर है और फॉर्मूला बड़ा सिंपल है ईएमएफ निकालने का, BLV। इसके क्वेश्चन आपने डेफिनेटली किए ही होंगे, मतलब पेपर में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो आपने क्लास में सॉल्व नहीं किया होगा, ठीक है। बड़े ही सिंपल है और वैसे ही क्वेश्चन है जैसे पूछे जाने चाहिए जो कि सिलेबस में हम पढ़ते हैं। तो सर बी की वैल्यू कितनी है? बी की वैल्यू है बेटा five into ten raise to power minus five. L की वैल्यू कितनी है? एल की वैल्यू है बेटा 2 मीटर और वी की वैल्यू कितनी है? Three by two. सॉल्व करें सर, 2 से 2 तो कैंसिल, 3 इंटू फाइव हो गया सर फिफ्टीन इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। पर यहां देखो सारे ऑप्शन मिली वोल्ट में है, ये इतना वोल्ट है, मिली बनाने के लिए 10 की घात माइनस तीन चाहिए, मतलब पावर को हमको 2 प्लस करना पड़ेगा, इसलिए डेसिमल हमको 2 डिजिट पीछे लेके जाना पड़ेगा। तो हमारे पास जो आंसर आएगा आएगा 0.15 मिली वोल्ट। तो option number B is the correct option. ठीक है, आगे देखें बेटा क्वेश्चन नंबर 46 को। A particle moves 3 times as fast as an electron. एक पार्टिकल है सर, वो एक इलेक्ट्रॉन से उसकी जो स्पीड है, मान लो वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन को मैं v मान लेता हूं, तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल जो होगा, इस कण का जो वेग होगा, अगर इलेक्ट्रॉन का वेग v है तो कण का वेग इससे 3 गुना ज्यादा है, यानी 3v हो जाएगा। The ratio of de Broglie wavelength of particle to that electron, यानी पार्टिकल की जो तरंग दैर्ध्य है और इलेक्ट्रॉन की जो तरंग दैर्ध्य है, इसका अनुपात दे रखा है एक दशमलव आठ एक तीन, एक दशमलव आठ एक तीन इंटू दस की घात माइनस चार।
ठीक है, ये अपने को दे रखा था मास ऑफ पार्टिकल, अपने को पार्टिकल का मास निकालना है, मास ऑफ पार्टिकल अपने को निकालना है, और इसके लिए आपको मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पता भी होना चाहिए। लगभग लगभग नौ इंटू दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम, नाइन पॉइंट वन होता है, लेकिन कैलकुलेशन में नाइन हम लोग इसको ले लेते हैं। अब सर सॉल्व कैसे करें, क्या क्या दे रखा है, क्या क्या पूछा है, ये तो हमने लिख लिया। इस कण का द्रव्यमान है कितना? तो सर बहुत बेसिक क्वेश्चन है, lambda is equal to H upon P, आपने सभी ने फॉर्मूला देखा होगा, lambda is equal to H upon P, ये डी ब्रॉगली इक्वेशन है। एच तो कांस्टेंट है, एल और पी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और पी क्या होता है, संवेग, मोमेंटम, मास इनटू वेलोसिटी। तो अगर मैं lambda P upon lambda E की बात करूं तो देखो एच ऊपर आएगा, mass of particle, velocity of particle. Electron के लिए लिखूंगा तो ऊपर आ जाएगा sir mass of electron, velocity of electron. अब सर वैल्यूज अगर मैं रख दूं सारी जो जो भी मेरे को देके रखी है, तो lambda P upon lambda E की वैल्यू तो अप्रोक्सीमेटली आपको पता ही है, lambda P upon lambda E, मैं इसको 1.8 ही ले लेता हूं, अप्रोक्सीमेशन से सॉल्व करता हूं, 10 के पावर माइनस फोर हो गई। अच्छा, एम ई की वैल्यू मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है सर, तो वो दे रखा है नौ इंटू दस की घात माइनस इकतीस। वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी है, वी मान लिया मैंने इसको, और इलेक्ट्रॉन इस पार्टिकल का मास कितना है, इस कण का द्रव्यमान कितना है वो निकालना है, और वीपी कितना है सर, थ्री we. तो ये कट रहा है, इसको काट देता हूं सर, we से we cancel हो गया। ठीक है, अपन एक काम करते हैं सर, तीन से तीन से इस नौ को भी काट देता हूं मैं तीन बार, इसको इधर और इसको इधर ले आता हूं। तो देखो क्या क्या बच रहा है मेरे पास, एम पी तो इधर आ गया, इधर बचा है तीन इंटू दस की घात माइनस इकतीस बटे में एक दशमलव आठ इंटू दस की घात माइनस चार। अब सर इकतीस से चार जो है ये कैंसिल आउट हो रहा है, सिंपल सिंपल सा कितनी बार चला जाएगा, चार पावर कट जाएगी तो सत्ताईस हो जाएगा, माइनस का सत्ताईस। अच्छा, अगर मैं डेसिमल हटा के इसको सॉल्व करने की कोशिश करूं तो एमपी कितना हो गया सर मेरा, एमपी मास ऑफ पार्टिकल, कण का द्रव्यमान, तो ये आ गया सर, दशमलव हटा दोगे तो ये आ जाएगा तीस बटे अठारह, मतलब सर ये तीन बार चला जाएगा छह से, है ना, बाकी पहले एज it is लिख देता हूं माइनस का सत्ताईस। क्या कट रहा है सर, तो पहले तो देखो ये अट्ठारह छह से जा रहा है तीन बार, ये छह से जा रहा है पांच बार, पांच बटे तीन यानी one point something something, one point six, one point seven के आसपास कुछ आएगा। तो सारे ऑप्शन one point six, one point seven के पास दे रखे, लेकिन पावर आ रही है दस की घात माइनस सत्ताईस, यानी option number A will be the correct option.
क्लियर है? तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन था जो थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, और वो भी बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव भी नहीं है, आसानी से डेटा ऐसा दे रखा है जो कट पिट जाता है, मतलब कैलकुलेशन में आपका समय खराब नहीं होगा अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से आता है तो। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 47 है कि where a capacitor is subjected to a DC source, it takes small time interval to get fully charged up. कि जब भी एक कैपेसिटर को हम डीसी सोर्स से जोड़ते हैं यानी बैटरी से जोड़ देते हैं, तो इसको, इसको चार्ज होने में कोई बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता, छोटे से टाइम इंटरवल में चार्ज हो जाता है। During this small time interval there is no passage of charge through dielectric. Sir जब ये चार्ज हो रहा है ना, तब यहां से यहां तक चार्ज पास नहीं हो रहा है, यहां कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं है। Yet we use a term displacement current, फिर भी हम यहां पर डिस्प्लेसमेंट करंट की बात करते हैं, करंट की बात करते हैं आईडी। तो क्यों करते हैं? तो डिस्प्लेसमेंट करंट की डेफिनेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, इसको हिंदी में भी एक बार हम पढ़ लेते हैं कि एक संधारित्र को डीसी स्रोत से जोड़ा जाता है तो उसके पूर्ण आवेशित होने में कुछ ही समय लगता है। इस समय के दौरान परावैद्युत से ये जो खाली जगह है यहां से होकर कोई भी आवेश नहीं बहता, फिर भी हम विस्थापन धारा का उपयोग करते हैं। तो क्यों करते हैं? तो सर देखो, भले यहां से आवेश नहीं जा रहा, लेकिन चार्ज जब तक ये होता रहेगा तब तक इस प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जाएगा, इस पे नेगेटिव। आवेश बढ़ता जा रहा है यानी विद्युत क्षेत्र बढ़ता जा रहा है, और विद्युत क्षेत्र अगर बढ़ता जा रहा है तो फ्लक्स बढ़ता जा रहा है, और इसी को हमने विस्थापन धारा कहा है। विस्थापन धारा अगर आपको याद होगा तो विस्थापन धारा की परिभाषा ही ऐसी कही जाती है कि विद्युत क्षेत्र के परिवर्तित होने के कारण, इलेक्ट्रिक फील्ड के चेंज करने के कारण, चेंज होने के कारण यानी वेरी होने के कारण एक करंट आता है जिसको हम डिस्प्लेसमेंट करंट कहते हैं। तो क्या है सर, इसमें आप देखो कि एक पट्टिका से दूसरी पट्टिका की ओर आवेश का मंद गति से गतिमान होना, तो आवेश सर जाता है कि एक प्लेट से दूसरी प्लेट की तरफ, गलती है ये तो। पट्टिकाओं के मध्य विद्युत क्षेत्र निरंतर बदल रह-, बदलता रहता है और इसलिए विद्युत फ्लक्स भी, यानी there is a continue change of electric field between plates and hence electric flux. ये पॉइंट तो सही दिख रहा है।
ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, बैटरी से निकलने वाला विद्युत आवेश बंद हो जाता है। सर चार्ज ही बंद हो जाता है तो ऐसा तो कोई बात नहीं है। अगला देखें, there is temporary breakdown of dielectric, dielectric टूट जाता है, उसका भंजन हो जाता है, तो ये भी गलत है। बहुत हाई इलेक्ट्रिक फील्ड पर ही ऐसा पॉसिबल है, तो ऑप्शन नंबर बी ही के, केवल और केवल एक अकेला ऐसा ऑप्शन है जो कि सही है, तो option number B is the correct option. ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा। Question number 48, if the eighth bright band of wavelength lambda 1 coincides with, है ना, ये कोइंसाइड कर रहा है सर, यानी संपाती हो रहे हैं ये एक दूसरे को, संपाती है ये दोनों के दोनों ही बैंड। तो कैसे हम करते हैं, तो इसके लिए एक फॉर्मूला पढ़ा होगा हमने, N one lambda one is equal to N two lambda two. ये वाई डी एस सी का है बेटा, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से एक है जहां से क्वेश्चन बनता है। तो सर पहला इन्होंने दे रखा है एट्थ, तो एन की वैल्यू तो 8 दे रखी है और वेवलेंथ लैम्डा 1 ही दे रखा है, और दूसरा इस, इन्होंने नाइन्थ दे रखा है और वेवलेंथ लैम्डा 2 दे रखा है। तो इन्होंने पूछा है कि पॉसिबल वेवलेंथ, तो लैम्डा 2 को इधर ले आते हैं, 8 को इधर ले जाते हैं, तो लैम्डा 1 अपॉन लैम्डा 2 का रेशियो नाइन is to eight का होना चाहिए, मतलब लैम्डा 1 बड़ा होना चाहिए, पहली बात तो ये। तो लैम्डा 1 यहाँ पे बड़ा है पहले वाले ऑप्शन में, तो ये तो सही लग रहा है, चेक करेंगे अभी अपन इसको, ये दोनों बराबर है तो ये हो नहीं सकता। लैम्डा 2 बड़ा है मतलब नीचे 9 होता ऊपर 8 होता तो ये सही हो सकता था, ये भी गलत है। और नीचे फिर बड़ा, ये भी गलत ही है क्योंकि नीचे बड़ा नंबर है। तो हम लोग बिना वैल्यूज को क्रॉस चेक भी कर सकते हैं बेटा, लैम्डा 1 अपॉन लैम्डा 2 का रेशियो लेके देखो 450 अपॉन 40, तो अगर आप 5 से डिवाइड करोगे तो यानी 50 से डिवाइड करोगे तो ये 9 टाइम जाएगा और ये 8 टाइम जाएगा। तो option number A is the correct option. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आगे देखते हैं बेटा, वाई डी एस सी से इतना सिंपल क्वेश्चन आ गया। आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 49 को, the temperature at which the resistance of a conductor becomes 30% more than that of its resistance at 47 degree Celsius. 47 degree Celsius पे जितना प्रतिरोध था उससे 30% ज्यादा प्रतिरोध है, यानी प्रतिरोध में परिवर्तन दे रखा है सर 30% का। आप चाहें इसको तो 30 अपॉन 100 या 3/10 या 0.3 भी लिख सकते हो, आपकी सुविधा के हिसाब से इसको लिख लें।
अल्फा देके रखा हुआ है, यानी हमको तापमान गुणांक अल्फा दे रखा है, वो कितना दे रखा है सर, दो इंटू दस की घात माइनस चार केल्विन इनवर्स। सब एमकेएस सिस्टम में दे रखा है, ये भी अपने को ओम में ही दे रखा होगा, एमकेएस सिस्टम है, पूरा यूज किया है, ठीक है। केवल टेम्परेचर हमारा डिग्री सेल्सियस में रहता है। तो हम लोग जो कैलकुलेशन कर रहे हैं सर, ये तो एमकेएस में करेंगे, बाद में आंसर को डिग्री सेल्सियस में बदलना है कि नहीं बदलना है देखेंगे, या हम लोग जो फॉर्मूला यूज करते हैं इसमें वो भी आपको याद होगा, वहीं से आपने एक फॉर्मूला देखा होगा डेफिनेटली, आर वन बराबर R naught one plus alpha T one, और are to अगर हम निकालें तो आएगा R naught one minus alpha T two. इन दोनों को ही मिला करके, क्योंकि दो अलग अलग प्रतिरोध है जिनका अंतर दे रखा है मेरे को, तो इन दोनों के अंतर को हम लोग निकालेंगे परसेंट में। <clears throat> तो डायरेक्टली मैं यहां से आपको फॉर्मूला दे देता हूं, इनको आप माइनस करके परसेंटेज में जो चेंज दे रखा है इसको आप निकाल सकते हो, पर मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूं यहां पे कि delta R is equal to alpha delta T. इतना सिंपल है, यहां आप वैल्यू पुट करोगे आंसर आ जाएगा, लेकिन वो आंसर डिग्री सेल्सियस में होगा, उसको केल्विन में बदलना पड़ेगा क्योंकि आंसर केल्विन में है अपने पास सारे। तो डेल्टा आर दे रखा है सर पॉइंट थ्री या थ्री बाई टेन, अल्फा जो दे रखा है हमको दे के रखा हुआ है two into ten raise to power minus four, और डेल्टा टी हमको निकालना है। देखो अगर हम इसको यहां इस तरह पहुंचाएं तो कितना हो जाएगा सर, ये ये तो हो जाएगा थ्री बाई टू अपॉन में टू आ जाएगा, और ये इधर जाएगा तो टेन रेस टू पावर हो जाएगी माइनस थ्री, क्योंकि सर माइनस फोर और ये प्लस का वन है, जुड़ेगा माइनस थ्री होगा, तो डेल्टा टी कितना होगा, तो सर थ्री बाई टू मतलब हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, और अपॉन का एक हजार ऊपर जाएगा तो ये एक हजार आएगा, यानी ये हो जाएगा पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस। डेल्टा टी की जो वैल्यू है, मतलब टेम्परेचर कितना बढ़ गया है, पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है। आगे देखें हम, डेल्टा टी अगर हमको पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है, मतलब सर पहले जो टेम्परेचर था उससे पहले टेम्परेचर सैंतालीस डिग्री था, क्वेश्चन में दिया हुआ है सैंतालीस डिग्री, और अब टेम्परेचर हो गया है टी, तो टी माइनस फोर्टी सेवन की वैल्यू है हमारे पास 1500 माइनस फोर्टी सेवन इधर जाएगा, T is equal to 1547, पर ये डिग्री सेल्सियस में है। केल्विन में कैसे बदले सर, तो टेम्परेचर को केल्विन में बदलने के लिए सर इसमें हम दो सौ तिहत्तर जोड़ देते हैं बेटा, सेवन जीरो कैरी का वन कितना हो जाएगा बेटा, सात चार ग्यारह, बारह का दो हासिल किया एक मेरे पास, तो एट, अट्ठारह सौ बीस केल्विन।
तो 1820 kelvin, option number B is the correct option. बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। और हम आ जाते हैं आज के इस पेपर के लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि ये रहा आपके सामने। A square shaped wire loop of side L, एक स्क्वायर शेप का एक एल भुजा का एक वर्ग है हमारे पास, is carrying a current I, इससे सर एक करंट I बह रहा है, अभी किसी भी डायरेक्शन में जा रहा हो, मैंने किसी भी डायरेक्शन में मान लिया। What is the magnetic field at the point of intersection of diagonal, अगर इनके डायगोनल को मिला दूं तो इनके इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? बड़ा सिंपल है, क्योंकि सर ये स्क्वायर है तो एक दूसरे को ये 90 डिग्री पर ही कट कर रहे होंगे। मतलब यहां अगर इस साइड को मैं एल बोल देता हूं तो यहां पे अगर ये टोटल एंगल 90 है तो ये 45 होगा, ये भी 45 होगा। और मेरे को टोटल मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो मैं एक वायर से निकाल के चार का मल्टीप्लाई कर दूंगा। ये एमईसी का क्वेश्चन है बेटा, बहुत सिंपल क्वेश्चन। अगेन तो मैं यहां पर देखो फॉर्मूला लगा रहा हूं, मैग्नेटिक फील्ड टोटल अगर निकालना होगा तो फोर टाइम्स कर दूंगा मैं इस मैग्नेटिक फील्ड की जो हम लोगों को अभी निकाल रहे हैं, जो मैग्नेटिक फील्ड इस वायर की वजह से निकाल रहा हूं उसका चार से मल्टीप्लाई कर दूंगा। क्या होता है सर वायर की वजह से फॉर्मूला, तो आपको याद होगा फॉर्मूला होता है K I sine alpha plus sine beta, और दोनों की ही वैल्यू 45 है, अपॉन में आता है डिस्टेंस। अब सर ये डिस्टेंस भी बड़ा सिंपल है, अगर ये टोटल डिस्टेंस एल है तो ये डिस्टेंस आधी है एल बाय टू, तो हम लोग यहां पे लिख देते हैं एल बाय टू। क्या हो रहा है देखो, देखो ध्यान से, टू को ऊपर पहुंचा दूंगा तो ये तो हो गया सर एट, एट के की वैल्यू देखो ऑप्शन में रखी है क्या, रखी हुई है बिल्कुल, इन्होंने पाई दे रखा है फॉर्मूले में, मतलब के का फॉर्मूला रखा है mu naught upon four pi, I as it is है, साइन पैंतालीस साइन पैंतालीस तो दो साइन पैंतालीस हो गए बेटा, two sine forty five degree, upon में है एक एल, ठीक है। और क्या क्या कैंसिल आउट होने वाला है बेटा तो देख लेते हैं सर, फोर से एट चला जाएगा टू टाइम, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचा, यहां बचा sir two mu naught I upon pi L, और सर देखो टू साइन पैंतालीस, तो यहां देखो टू और साइन पैंतालीस होता है one upon root two, root two से टू को काटा तो बचेगा रूट टू, और हमारे पास जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड है बी नेट है उसको हम लोग अगर निकालेंगे तो देखो ये आ गया two root two mu naught I upon pi L. Clear है क्या ये बात? तो two root two mu naught I, two root two mu naught I upon pi L, एक ही ऑप्शन है, option number B is the correct option. और बेटा ये बहुत ही सिंपल पेपर था हमारा, ऐसा कुछ इस पेपर में नहीं था जो हम लोगों ने क्लास में पढ़ा नहीं है या आप लोगों ने आपकी क्लास में पढ़ा नहीं होगा। सारे ही क्वेश्चन बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चन हैं, कोई ऐसा टफ इसमें नहीं था, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग एक और पेपर को सॉल्व करेंगे। तब तक I hope कि आप इस पेपर को एक बार खुद से फिर से लगा करके देख लेंगे, ठीक है बेटा। मिलते हैं हम लोग जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।